Hello students, welcome to Magnet Brains. My name is Abhishek Pandey, your teacher for class 9 social science. Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको सभी क्लास और सभी सब्जेक्ट के वीडियोस फ्री ऑफ कॉस्ट यहां पर अवेलेबल कराए जाते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि कुछ वीडियोस देखने के बाद आपको किसी तरीके का कोई सब्सक्रिप्शन नहीं लेना है और ना ही आपको कोई पैकेज यहाँ पर परचेस करना है। आपकी सुविधा के लिए Magnet Brains की ऑफिशियल वेबसाइट पर सभी क्लास और सभी सब्जेक्ट के वीडियोस को एक अरेंज फॉर्मेट में आपको प्रोवाइड किया गया है। तो आज ही आप ऑफिशियल जो वेबसाइट है उसको विजिट करें ताकि आप अपनी प्रिपरेशन को बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पर स्टार्ट कर सकें। तो आज मैं आपके लिए एक नया सेशन जो है वो यहाँ पर लेकर आया हूँ। तो आज के सेशन में क्या करने वाले हैं, तो वन शॉट रिवीजन जो है वो हमारे सभी सब्जेक्ट के कंप्लीट हो चुके हैं, है ना, आपके टर्म टू एग्जामिनेशन के लिए। और उसके बाद हमने यहाँ पर एक most important questions की जो सीरीज है वो यहाँ पर स्टार्ट करी है, ठीक है। इससे पहले वाला जो चैप्टर था उसमें मैंने आपको Civics का इलेक्टोरल पॉलिटिक्स का जो क्वेश्चन है वो यहाँ पर डिस्कस किया। आज मैं आपके साथ एक नया चैप्टर नंबर 4 जो है वो डिस्कस करने वाला हूं, जिसका टाइटल है working of institutions, ठीक है। मतलब जो भी इंस्टीट्यूशंस वगैरह होते हैं उनकी वर्किंग कैसी होती है उनके बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे, ठीक है। अब इस चैप्टर में हम क्या क्या चीजें कवर करने वाले हैं, तो टोटल 50 क्वेश्चंस हर चैप्टर की तरह मैं यहाँ पर आपको प्रोवाइड करूंगा, जिसमें आपको 1 मार्कर देखने को मिलेंगे, 2 मार्कर देखने को मिलेंगे, 3 मार्कर और 5 मार्कर, ठीक है। 1 मार्कर मतलब हो गया आपका वेरी शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस, ये हो गया आपका शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस, ये हो गया आपका लॉन्ग आंसर क्वेश्चंस और ये हो गया आपका वेरी लॉन्ग आंसर क्वेश्चन, ठीक है। इसके टोटल क्वेश्चंस होंगे 10, 2 नंबर वाले क्वेश्चन होंगे 15, 3 नंबर वाले क्वेश्चंस होंगे 15 और 5 नंबर वाले क्वेश्चन होंगे 10। मतलब टोटल अगर हम क्वेश्चंस की बात करेंगे तो ये आपका 50 क्वेश्चंस का यहाँ पर सेट होगा। मैप वगैरह तो आएगा नहीं, है ना, तो मैप नहीं करने वाले, तो ये 50 क्वेश्चंस मैं आपको प्रोवाइड करूंगा। जिन्होंने वन शॉट रिवीजन नहीं देखा है, वन शॉट रिवीजन एक बार देख लेना ताकि आपको कॉन्सेप्ट यहाँ पर समझ में आ जाए। आप कॉन्सेप्ट एक बार समझ में आ जाएंगे ना तो इन क्वेश्चंस के थ्रू चैप्टर का क्विक रिवीजन हो जाएगा और आपको ये भी पता चल जाएंगे कि एग्जामिनेशन में जो क्वेश्चंस होते हैं वो यहाँ पर किस तरीके से पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले very short answer type questions देखेंगे। आज का पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, with what name was the second backward classes commission, ठीक है, नोन एज। मतलब यहां पर क्या हुआ कि जो सेकंड बैकवर्ड क्लासेस कमीशन यहां पर था या सेकंड बैकवर्ड क्लास कमीशन यहां पर था, ठीक है, उसको किस नाम से जो है वो यहां पर जाना जाता है। तो आप सभी को पता है कि हमारे संविधान में, कॉन्स्टिट्यूशन में जो शेड्यूल कास्ट है और शेड्यूल ट्राइब्स हैं उनके लिए रिजर्वेशन के प्रोविजन यहां पर बनाए गए। लेकिन फिर क्या हुआ कि अलग अलग तरीके के कमीशन आपको देखने को मिले, है ना। जैसे पहला कमीशन अगर आप देखोगे तो पहला कमीशन 1953 में आपको देखने को मिला, ठीक है, जिसके अध्यक्ष कौन थे, काका कालेलकर, ठीक है, श्री काका कालेलकर जो है वो आपको इसके यहाँ पर कालेलकर, ये मैंने आपको पढ़ाया भी है, ठीक है। तो काका कालेलकर जी की अध्यक्षता में 1953 में पहला जो यहाँ पर बैकवर्ड क्लास कमीशन था वो स्टेब्लिश किया गया।
दूसरा बैकवर्ड क्लास कमीशन अगर हम देखेंगे तो 1979 में यहाँ पर स्टैब्लिश किया गया था, ठीक है। और इसके अध्यक्ष कौन थे, यहाँ पर आपको मंडल साहब जो है वो यहाँ पर देखने को मिलेंगे, ठीक है। वीपी मंडल साहब जो है वो यहाँ पर क्या है, वो इसके अध्यक्ष थे और 1979 में ये कमीशन जो है वो यहाँ पर स्टेब्लिश किया गया। तो सेकंड बैकवर्ड क्लास कमीशन जो यहाँ पर बनाया गया था उसको किस नाम से जानते हैं, इसको मंडल कमीशन के नाम से जानते हैं, जिन्होंने ये बोला कि जो बैकवर्ड क्लासेस हैं, ठीक है, याद रखिएगा हमारे देश में जो बैकवर्डनेस है ना वो सोशली और एजुकेशनली यहाँ पर जो है वो जस्टिफाई करी गई है, है ना, कि सामाजिक रूप से और शैक्षणिक रूप से जो लोग पीछे हैं उनको बैकवर्ड क्लासेस हम कहते हैं। तो मंडल कमीशन की रिकमेंडेशन यहाँ पर यह है कि 27% जो रिजर्वेशन है वो यहाँ पर प्रोवाइड करना चाहिए, है ना, किसको, जो यहाँ पर अदर बैकवर्ड क्लासेस हैं उनको, किसमें, जॉब्स वगैरह में 27% का रिजर्वेशन यहाँ पर प्रोवाइड करना है। बाद में सुप्रीम कोर्ट ने इंदिरा साहनी के केस में भी इस बात को मंजूरी यहाँ पर दे दी थी, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा, मंडल कमीशन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, How many members and on what basis does the President of India nominate on on entire Rajya Sabha? ठीक है, मतलब राज्यसभा में कितने मेंबर्स हैं जिनको यहाँ पर प्रेसिडेंट नॉमिनेट करते हैं, और यहाँ पर आपसे ये पूछा जा रहा है कि किस बेसिस पे जो है उनको यहाँ पर नॉमिनेट किया जाता है, ठीक है। तो आप सभी को पता है कि देखो मैक्सिमम अगर हम स्ट्रेंथ देखेंगे, ठीक है, मैं बात बता रहा हूं आपको मैक्सिमम, तो मैक्सिमम स्ट्रेंथ अगर आप देखोगे तो राज्यसभा की कितनी हो सकती है, 238 प्लस 12, है ना, 238 प्लस 12 मतलब अगर आप देखोगे तो मैक्सिमम नंबर यहाँ पर कितना हो सकता है, 250, 238 जो है वो इलेक्टेड होंगे और 12 प्रेसिडेंट जो है वो यहाँ पर नॉमिनेट करेंगे। तो 12 लोगों को नॉमिनेट किया जा सकता है। और ये जो 12 लोग यहाँ पर होंगे ये किसी आर्ट की फील्ड से, साइंस की फील्ड से, लिटरेचर की फील्ड से, सोशल सर्विस की फील्ड से, स्पोर्ट्स की फील्ड से जो है वो आपको देखने को मिल सकते हैं। तो उनका नॉमिनेशन प्रेसिडेंट के द्वारा किया जाएगा। राइट now अगर हम यहाँ पर राज्यसभा की स्ट्रेंथ देखेंगे, है ना, मतलब जो करंट स्ट्रेंथ यहाँ पर है वो कितनी है, वो है आपकी 245, ठीक है, 245, मतलब अगर मैं इसको बाइफरकेट करूंगा तो 233 और प्लस 12, ठीक है, तो ये हो गया आपका 245 जो है वो इस तरीके से देखने को मिलेगा, ठीक है। तो 12 लोगों को प्रेसिडेंट जो है वो राज्यसभा में नॉमिनेट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यसभा का जो टेन्योर होता है, मतलब उसके जो मेंबर्स हैं, ठीक है, याद रखिएगा यहां पर क्या है कि राज्यसभा के जो मेंबर्स हैं उनका टेन्योर क्या है। अब एक चीज देखना है कि देखो लोकसभा के बारे में अगर हम बात करेंगे, ठीक है, तो लोकसभा का जो टेन्योर होता है वो कितने साल का होता है, वो 5 साल का होता है, है ना, मतलब 5 साल में नई जो आपको संसद है, सरकार है, वो आपको देखने को मिलेगी, है ना, या नई जो लोकसभा है वो स्टार्ट होगी। लेकिन अगर राज्यसभा के केस में अगर आप देखोगे तो राज्यसभा का ऐसा कोई टेन्योर नहीं होता है, है ना, क्योंकि राज्यसभा जो है वो यहाँ पर क्या है, एक परमानेंट इंस्टीट्यूशन है, है ना, मतलब परमानेंट जो है आप ये कह सकते हैं कि चैम्बर आपको देखने को मिलेगा। लेकिन इसके जो मेंबर्स होते हैं ना उनका टेन्योर होता है, है ना, मतलब वो एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए इलेक्ट होते हैं और वो टाइम पीरियड कितना है, 6 साल, है ना। और दूसरी बात ये ध्यान रखना है कि हर दो साल में, हर दो साल में क्या है, 1/3 मेंबर जो है वो रिटायर होते रहते हैं। तो 1/3 मेंबर रिटायर होने तो एक साथ सब रिटायर नहीं हो रहे, है ना, तो 1/3 रिटायर हो रहे हैं तो 2/3 है उनकी जगह पे नए आ जाएंगे, फिर अगले 2 साल में 1/3 रिटायर होंगे, तो ऐसे ही ये कंटिन्यू चलता रहता है। तो ऐसा कभी नहीं होता है कि राज्यसभा खाली हो गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए।
When does a bill become an act of parliament, ठीक है, मतलब यहाँ पर जो पार्लियामेंट का एक्ट होता है कोई भी बिल वो कैसे बनता है। तो देखिए अगर मान लीजिए एक इसकी एक प्रोसेस है कि अगर कोई बिल जो है वो लोकसभा में स्टार्ट हुआ है, ठीक है, तो लोकसभा में स्टार्ट होने के बाद यहाँ पर क्या होगा कि वो राज्यसभा में जाएगा, ठीक है, मतलब उसके ऊपर जो वोटिंग वगैरह होगी वो पास होगा तो ये राज्यसभा में जाएगा। राज्यसभा फिर जिस तरीके की चेंजेस वगैरह करेंगे या पास करेंगे, उसके बाद यहाँ पर क्या होता है कि प्रेसिडेंट के पास जो है वो जाता है, ठीक है। भारत का जो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है उसमें लोकसभा भी है, राज्यसभा भी है और प्रेसिडेंट भी है। तो प्रेसिडेंट यहाँ पर आपको देखने को मिल रहे हैं। अभी जब ये प्रेसिडेंट आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं तो प्रेसिडेंट क्या करेंगे, एसेंट देंगे। एसेंट मतलब अपनी यहाँ पर जो है मंजूरी देंगे कि हाँ ठीक है, इस बिल को जो है वो एक्ट यहाँ पर बनाया जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि प्रेसिडेंट जब यहाँ पर कि the bill becomes an act of parliament on receipt of the assent of the president, जब प्रेसिडेंट यहाँ पर एसेंट देंगे तब यहाँ पर क्या होगा कि आपका एक काम जो है वो कंप्लीट होता हुआ दिखाई देता है, ठीक है। Next, within how many days the Rajya Sabha has to return the money bill, ठीक है, मनी बिल जो होता है, ठीक है, पैसे से रिलेटेड, तो उसको राज्यसभा जो है वो कितने दिन में यहाँ पर रिटर्न करेगी ये पूछा जा रहा है। अब देखो सबसे पहली बात तो ये ध्यान रख लेना कि मनी बिल जो है ना वो केवल लोकसभा में इंट्रोड्यूस होता है, है ना, मतलब यहाँ पर क्या है कि लोकसभा में जो है वो यहाँ पर इंट्रोड्यूस होता है। और दूसरी बात यहाँ पर ये ध्यान रखिएगा कि लोकसभा में इंट्रोड्यूस होने से पहले यहाँ पर क्या होता है कि जो सरकार होती है वो यहाँ पर क्या करेगी, प्रायर परमिशन लेगी, है ना। प्रायर परमिशन किसकी, प्रेसिडेंट साहब की, मतलब प्रेसिडेंट साहब उसको अप्रूव करेंगे तब लोकसभा में जो है वो यहाँ पर मनी बिल जो है वो आपको इंट्रोड्यूस होता हुआ दिखाई देगा। अब मनी बिल लोकसभा में जो है वो इंट्रोड्यूस कर दिया गया, उसके ऊपर वोटिंग कर दी गई, अब कहां भेजा गया, राज्यसभा में। तो राज्यसभा के पास मनी बिल से रिलेटेड बहुत ज्यादा पावर्स नहीं होती हैं। चौदह दिन में अगर राज्यसभा ने उसको पास नहीं किया तो वो क्या होगा, ऑटोमेटिकली पास मान लिया जाएगा। तो ये चौदह दिन की लिमिट बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। तो फोर्टीन डेज में यहाँ पर क्या होता है, राज्यसभा को रिटर्न करना है, अदरवाइज उसको पास यहाँ पर ऑटोमेटिकली मान लिया जाएगा। Next, name the three organs of the government, ठीक है, name the three organs of the government में यहाँ पर क्या है, ये हो गया आपका एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेटिव और जुडिशरी। अगर आप और अच्छा आंसर बनाना चाहें तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं कि नाम लिख सकते हैं, ठीक है, एग्जाम्पल दे देना, जैसे पीएम हो गए, है ना, कैबिनेट हो गए, प्रेसिडेंट हो गए, ये सब कौन है भाई, ये सब जो है ये आपके एग्जीक्यूटिव हैं, है ना, जो यहाँ पर काम करते हैं। उसके बाद लेजिस्लेटिव में अगर आप देखोगे तो संसद हो गया आपका, ठीक है, संसद हो गया, ठीक है, विधानसभा हो गया, ये सब चीजें आपको देखने को मिलेगी। जुडिशरी में आपके हाई कोर्ट हो गए, सुप्रीम कोर्ट हो गए, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट वगैरह। तो अगर आप एग्जाम्पल भी देना चाहो तो एग्जाम्पल भी आप यहाँ पर दे सकते हैं, ठीक है, ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप यहाँ पर क्या लिखना चाहते हो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए। अगले क्वेश्चन में दिया है कि who is the head of the state and the head of the government, ठीक है, दो क्वेश्चन है, आपको ये बताना है कि हेड ऑफ द स्टेट कौन है और हेड ऑफ द गवर्नमेंट यहाँ पर कौन है, ठीक है। तो भारत के केस में अगर हम देखेंगे तो हेड ऑफ द स्टेट मतलब भारत का जो स्टेट है, पूरा भारत एक स्टेट ही है, है ना। स्टेट मतलब ये मत समझना कि स्टेट केवल राज्य को बोलते हैं। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन जो मेकर्स हैं उन्होंने अलग अलग शब्दों का जो है वो यहाँ पर प्रयोग किया है, और उन शब्दों को अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो उसमें क्या होता है कि स्टेट कई सारे सरकारी जो यहाँ पर ऑर्गेनाइजेशन है, स्टेट है, कंट्री, उनके लिए यहाँ पर प्रयोग करते हैं।
सो प्रेसिडेंट जो होते हैं वो क्या होते हैं कि ये आपको यहाँ पर हेड ऑफ द स्टेट देखने को मिलेंगे और प्राइम मिनिस्टर जो है वो हेड ऑफ द गवर्नमेंट होंगे। हेड ऑफ द स्टेट का मतलब ये हुआ कि भारत में अगर कोई भी काम होगा या भारत सरकार कोई भी काम करेगी तो उसमें जो यहाँ पर अथॉरिटी होगी वो कौन होगी, वो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया होगा। जैसे कोई ट्रीटी किसी कंट्री के साथ साइन कर रहे हैं, है ना, कोई ऑर्गेनाइजेशन है जैसे यूनाइटेड नेशन में हमने कुछ यहाँ पर साइन किया तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के बिहाफ में होगा। लेकिन ये ध्यान रखना है कि प्राइम मिनिस्टर जो है वो गवर्नमेंट के हेड होते हैं जो यहाँ पर एक्चुअल काम करते हैं, और इसी वजह से जो प्रेसिडेंट यहाँ पर है ना उनको हम नॉमिनल हेड कहते हैं, है ना, कि नाम मात्र के यहाँ पर हेड हैं, लेकिन असली काम जो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा वो किसके द्वारा किया जाता है, वो प्राइम मिनिस्टर के द्वारा किया जाता है। प्राइम मिनिस्टर जो है वो यहाँ पर आपको रियल हेड आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। जब आप बड़ी क्लासेस में जाओगे ना तो आप दो टर्म जो है वो और यहाँ पर पढ़ने वाले हो, ठीक है, मैं वो भी आपको बता देता हूँ, ठीक है, ताकि आपको अभी से ही जो है वो समझ में आ जाए। प्रेसिडेंट को बोला जाता है डी ज्यूर, ठीक है, दूसरी भाषा में डी ज्यूर बोलते हैं, और यहाँ पर जो प्राइम मिनिस्टर होते हैं इनको डी फैक्टो बोलते हैं, ठीक है। डी फैक्टो मतलब इनके द्वारा जो है वो यहाँ पर काम किया जाता है, ठीक है। आगे की क्लासेस में जो है वो आप इसको पढ़ोगे, लेकिन अभी मैंने आपको ये भी जानकारी दे दी, इसका मतलब वही होता है, ठीक है, nominal head and real head. अगला सवाल, व्हाट आर इंस्टीट्यूशंस, ठीक है, तो ये चैप्टर ही कौन सा है, working of institutions है, है ना। तो आपसे पूछा जा रहा है कि व्हाट आर इंस्टीट्यूशंस, इंस्टीट्यूशंस जो है वो होते क्या हैं, है ना। तो अब यहां पर क्या होता है कि जो भी मॉडर्न डेमोक्रेसीज होती हैं उसमें क्या होता है कि जो भी यहां पर गवर्नमेंट है, जो भी काम होते हैं, जो भी आप ये कह सकते हैं कि ऑफिशियल वर्क होते हैं, उनको कैरी आउट करने के लिए आप यहां पर ये कह सकते हैं कि अलग-अलग तरीके के अरेंजमेंट्स आपको देखने को मिलेंगे, है ना। अलग-अलग तरीके के ऑफिसेज होते हैं, है ना, जैसे प्राइम मिनिस्टर का ऑफिस हो गया, कैबिनेट मिनिस्टर हो गए, है ना, अलग-अलग तरीके के जो आईएएस ऑफिसर होते हैं, IPS officer, they all are executive. तो ये क्या है कि ये अरेंजमेंट्स होते हैं which are made in modern democracies to run the government. Government को रन करने के लिए जो है वो ये चीज यहां पर बनाई गई है, और इनको ही हम क्या कहते हैं, इंस्टीट्यूशंस जो है वो यहां पर कहेंगे। एग्जाम्पल भी लिख सकते हो आप, है ना, कि जो लेजिस्लेटिव हो गए, ठीक है, या फिर आप ये कह सकते हैं कि जुडिशरी हो गया, एग्जीक्यूटिव, इसका एग्जाम्पल भी आप यहां पर लिख सकते हो, तो उससे आंसर जो है वो आपका और भी ज्यादा खूबसूरत हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, name any three institution responsible to run the democratic government in India. ठीक है, अब तीन इंस्टीट्यूशंस के नाम लिखने हैं जिससे डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट हमारे देश की चलती है। तो prime minister and the cabinet, civil servant और सुप्रीम कोर्ट, ये सारे इंस्टीट्यूशन है जिसकी वजह से क्या है कि हमारी जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है वो देखने को मिलेगी। अभी यहां पर क्या है कि ये डिसीजन लेंगे, सिविल सर्वेंट जो है उनको इंप्लीमेंट करेंगे। अब उस पर्टिकुलर कानून में कोई दिक्कत तो नहीं, जैसे मंडल कमीशन का जो यहाँ पर रिकमेंडेशंस यहाँ पर आई थी उनको जब एग्जीक्यूट किया गया तब उसमें चेंजेस किए गए, सुप्रीम कोर्ट ने जब ऑर्डर दिया था 1993 में, है ना, तो सुप्रीम कोर्ट की बात यहाँ पर आ रही है। तो ये सब क्या है, ये इंस्टीट्यूशंस हैं जिनके बेसिस पे ये आपको काम होता हुआ दिखाई दे रहा है।
Why democratic government insist on institution, give two reasons. ठीक है, मतलब यहाँ पर क्या है कि जो भी डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होती है वो हमेशा यहाँ पर ये बोलती है कि भाई हमारे काम को करने के लिए जो है वो इंस्टीट्यूशंस यहाँ पर होने चाहिए। इसका रीजन यहाँ पर क्या है ये आपको दो पॉइंट में बताना है। Institution involve rules and regulation, है ना। यहाँ पर क्या होता है कि कोई भी इंस्टीट्यूशन अगर यहाँ पर होगा, है ना, कोई भी ऑफिशियल वर्क अगर यहाँ पर होता है तो उसमें कुछ रूल्स और रेगुलेशंस होते हैं। मतलब ऐसे नहीं होगा कि आज इस तरीके से काम कर लेते हैं कल उस तरीके से काम करेंगे, ऐसा नहीं है। रूल्स एंड रेगुलेशन यहाँ पर रहेगा और रूल्स एंड रेगुलेशन होने की वजह से कोई भी काम जो है वो इफेक्टिव तरीके से यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। जब इसमें थोड़ा सा रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं तो आप इसमें ये कह सकते हैं कि ज़्यादातर लोगों को हम पार्टिसिपेट करवा पाएंगे, है ना। जैसे कई कानून वगैरह होते हैं उसमें लोगों से भी पूछा जाता है कि भाई अगर आप लोग यहाँ पर कोई चीज़ बताना चाहते हैं, कोई आपके कंसर्न्स हैं तो उनको भी आप यहाँ पर बताइए, तो पार्टिसिपेशन वाला पॉइंट हो गया। Institutions bind the hand of the rulers as these involve meetings, committee, uh, committees and routines. ठीक है, तो यहाँ पर क्या है कि जो भी यहाँ पर रूलर्स होते हैं, ठीक है, जो रूलिंग गवर्नमेंट है, तो उसमें क्या होते हैं कि इंस्टीट्यूशंस क्या होंगे, उनके बीच में मीटिंग वगैरह होगी, है ना, मतलब टाइम कंज्यूमिंग यहाँ पर है, है ना। कई बार हमने ये भी पढ़ा था कि भाई अगर ये इंस्टीट्यूशंस इतने टाइम कंज्यूमिंग है तो इतने सारे इंस्टीट्यूशन बनवाने की क्या आवश्यकता है, लेकिन सोसाइटी के अलग अलग लोग जो हैं वो डिसीजन मेकिंग में यहाँ पर पार्ट कर पाएंगे। जब ज़्यादातर लोग यहाँ पर पार्टिसिपेशन करते हैं तो जो भी यहाँ पर रूल्स निकल कर सामने आते हैं, कानून यहाँ पर बनता है, तो लोग उसको एक्सेप्ट करते हैं। इसका कारण क्या है, क्योंकि कुछ लोगों ने नहीं बनाया, बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस यहाँ पर इन्वॉल्व थे, तब ये काम आपको देखने को मिलेगा, है ना। और इसी वजह से क्या होता है कि डेमोक्रेसी में ये चीजें जरूरी हैं, है ना। डेमोक्रेसी में अगर मान लीजिए कि क्या हो गया कि लाइक कुछ ही लोग हैं जो यहाँ पर डिसीजन ले रहे हैं, है ना, वही रिव्यू कर रहे हैं कि चीजें सही से हो रही है या नहीं हो रही, तब तो गलत हो जाएगा, है ना। इसलिए ज्यादातर लोगों का पार्टिसिपेशन जरूरी है और इंस्टीट्यूशंस की मदद से वो चीजें जो है वो आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो ये हो गए आपके टोटल टेन क्वेश्चंस जो मैंने आपके साथ यहाँ पर डिस्कस किए, और इन टेन क्वेश्चंस में मैंने आपको ये बता दिया कि भाई छोटे-छोटे जो क्वेश्चंस हैं वो यहाँ पर क्या हो सकते हैं, किस तरीके से हो सकते हैं। वैसे पढ़ने को तो बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन हम आगे के क्वेश्चंस में बाकी की जो चीज़ें हैं वो यहाँ पर कवर करने वाले हैं। तो अब अगला सेगमेंट जो है हमारा वो हमारा शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस का यहाँ पर होने वाला है, मतलब दो मार्कर वाले क्वेश्चन जो हैं वो हम डिस्कस करेंगे। पहला क्वेश्चन दिया हुआ है कि which house has more power regarding the money bill, give reason. ठीक है, सिंपल है, है ना, कि Lok Sabha exercise more power in money matters. ठीक है, once Lok Sabha the passes the budget of any other money related law, the Rajya Sabha can not reject it, the Rajya Sabha can only delay it for fourteen days और suggest changes in it, the Lok Sabha may और may not accept these challenges. ठीक है, तो अब यहाँ पर क्या है कि दो तीन चीजें आपको ध्यान रखनी है, पॉइंट के फॉर्मेट में लिखना चाहते हो तो वो भी लिख सकते हो कि देखो मनी बिल जो होता है ना वो केवल लोकसभा में इंट्रोड्यूस होता है, ठीक है, राज्यसभा में जो है वो यहाँ पर इंट्रोड्यूस नहीं होगा। ठीक है, एक तो बात ये ध्यान रख लो। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यह है कि लोकसभा के बाद जब राज्यसभा में यहाँ पर जाएगा, है ना, लोकसभा के बाद राज्यसभा में जब यहाँ पर जाएगा तो आप यहाँ पर यह कह सकते हैं कि राज्यसभा जो है वो केवल 14 डेज तक उसको रख सकता है, ठीक है, उससे ज्यादा डिले नहीं करेगा, अदरवाइज वो क्या होगा कि ऑटोमेटिकली जो है वो यहाँ पर पास हो जाएगा। ठीक है, एक तो ये बात है। अब अगर मान लीजिए कि राज्यसभा ने कोई चेंजेस यहाँ पर बताएं कि भाई इस मनी बिल में ऐसा होना चाहिए, तो लोकसभा उसको मान भी सकता है, नहीं भी मान सकता है। मान लेगा तो चेंजेस करके फिर राज्यसभा में भेजेगा, है ना, अगर नहीं मानेगा तो फिर वो ऑटोमेटिकली उस तरीके से पास हो जाएगा। अच्छा, एक बात ये ध्यान रखना है, एक बात और मैं आपको बता देता हूं, इसमें एडिशनल इंफॉर्मेशन है कि जैसे मान लीजिए कि आप ये लोकसभा राज्यसभा से पास हो गए, है ना, आप किसके पास जाएगा, प्रेसिडेंट के पास जाएगा, है ना, प्रेसिडेंट के पास जो है वो यहां पर जाएगा। अब प्रेसिडेंट के पास जब यहां पर जाएगा ना, तो प्रेसिडेंट के पास अलग अलग चॉइसेस होती हैं। या तो क्या करें कि उस बिल को एक्सेप्ट कर लें तो वो कानून बन जाएगा, या तो उसको रिजेक्ट कर दें, या तो क्या करते हैं कि संसद से, है ना, वो यहां पर क्या होता है कि रिकंसीडर करने के लिए यहां पर जो है वो भेजा जाता है। प्रेसिडेंट जो है ना रिकंसीडर करने के लिए उसको भेज नहीं सकते हैं। इसका कारण यहां पर क्या है, क्योंकि जब मैंने आपको बताया था कि मनी बिल जब यहां पर इंट्रोड्यूस होता है तो प्रेसिडेंट से परमिशन लेकर ही इंट्रोड्यूस करते हैं, तो उसको रिकंसीडर करने के लिए नहीं भेजा जा सकता। आइदर वो उसको सेलेक्ट करेंगे, एक्सेप्ट करेंगे या तो रिजेक्ट करेंगे, है ना। तो ज्यादातर केस में अगर आप देखोगे तो उसको एक्सेप्ट कर लिया जाता है, ठीक है। तो ये आपने देखा कि मनी बिल के उसमें जो चीजें हैं उसमें अगर आप देखोगे तो उसमें लोकसभा जो है वो आपको ज्यादा पावरफुल यहां पर देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ये हाई ऑर्डर थिंकिंग स्किल का क्वेश्चन है, क्योंकि आपकी सीबीएसई के पैटर्न में कुछ कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन भी यहां पर आते हैं, ठीक है, जिसमें थोड़ा आपको दिमाग लगाकर क्वेश्चंस को यहां पर सॉल्व करना है। अभी यहां पर क्या है कि नो कॉन्फिडेंस मोशन क्या है। देखो कॉन्फिडेंस का मतलब यहां पर यह होता है कि सरकार यहां पर क्या है कि सरकार जो है वो मेजोरिटी में है, है ना, मतलब उसके जो भी मेंबर्स वगैरह हैं वो यहां पर क्या करना है कि मतलब उनके बीच में जो है आप ये कह सकते हैं कि उनका कॉन्फिडेंस यहां पर है। अब यहां पर क्या होता है कि अगर कॉन्फिडेंस नहीं होता है तो उसको हम क्या कहते हैं, इसको हम नो कॉन्फिडेंस मोशन कहते हैं। जैसे कभी मान लीजिए कि ऐसा लगता है कि सरकार जो है वो मेजोरिटी में नहीं है, सरकार के पास उतना सपोर्ट नहीं है, तो ऑपोजिशन जो है वो यहाँ पर क्या कर सकते हैं कि नो कॉन्फिडेंस मोशन जो है वो यहाँ पर पास करवा सकते हैं, ठीक है। अब इसमें वोटिंग होगी तो सरकार के पास अगर सपोर्ट होगा तो नो कॉन्फिडेंस मोशन पास नहीं होगा, अगर पास हो गया तो यहाँ पर क्या होगा कि उनको जो है वो रेजिग्नेशन देना पड़ेगा काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को, including prime minister. So only a person who enjoy the support of the majority of the members of the Lok Sabha is appointed as the Prime Minister. If a no confidence motion is moved in the Lok Sabha and passed, then the government has to resign. ठीक है, तो गवर्नमेंट को क्या करना पड़ेगा, रेजिग्नेशन जो है वो यहां पर देना पड़ेगा। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है, और इसी को हम यहां पर क्या कहते हैं, इसी को हम यहां पर नो कॉन्फिडेंस मोशन जो है वो यहां पर कहते हैं। अगला क्वेश्चन है with reference to the Rajya Sabha answer the following questions. ठीक है, राज्यसभा को अपने दिमाग में रखना है और उनके बेसिस पे जो है वो आपको इन क्वेश्चंस के जो आंसर हैं वो यहां पर आपको देने हैं। What is its power relating to the money bill? Money bill से रिलेटेड राज्यसभा की क्या पावर है? Can it pass a no confidence motion? और एक बात ये भी ध्यान रख लेना कि नो कॉन्फिडेंस जो मोशन है ना ये केवल लोकसभा में होती है, है ना, क्योंकि जो हमारे प्राइम मिनिस्टर होते हैं भले वो राज्यसभा से आए, है ना, लेकिन वो जिम्मेदार किसको होंगे, लोकसभा को। क्यों? क्योंकि लोकसभा जो है वो यहाँ पर जो मेंबर्स आपको देखने को मिल रहे हैं they are all are elected members, है ना, जनता ने उनको वोट यहाँ पर दिया है, तो ये भी आप लिख सकते हैं। तो अब यहाँ पर क्या है कि what is its power relating to the money bill. अब money bill can originate only in the Lok Sabha, जो मैंने आपको अभी पॉइंट बताया।
When it is sent to the Rajya Sabha it can not reject it, the Rajya Sabha can delay it for 14 days, है ना, मतलब केवल 14 दिन के लिए जो है वो उसको यहाँ पर डिले कर सकती है। अब उसके बाद can it pass a no confidence motion, मतलब राज्यसभा पास कर सकती है no confidence motion? No, Rajya Sabha can not pass the no confidence motion, केवल लोकसभा के ही केस में आपको वो चीजें देखने को मिल रही है, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है, ये एक अच्छा क्वेश्चन है और एग्जामिनेशन में ऐसे क्वेश्चन जो है वो आपसे पूछे जा सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, एग्जीक्यूटिव की डेफिनेशन आपको लिखनी है, है ना। एग्जीक्यूटिव मतलब क्या होता है कि जो चीजों को एग्जीक्यूट करे, है ना। जैसे at different level of any government we find functionaries who take day to day decision but do not exercise the supreme power on behalf of the people, है ना। अब जैसे मान लीजिए कि आईएएस ऑफिसर है, आईएएस ऑफिसर वगैरह का रोल भी अगर आप देखोगे तो हमारे डे टू डे जो यहाँ पर डिसीजंस वगैरह होते हैं उनके लेने में आप देखोगे तो काफी सारे यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे, है ना। लेकिन क्या होता है कि सुप्रीम पावर नहीं होती है, क्यों? क्योंकि वो इलेक्टेड नहीं है, है ना। भले वो लोग यहाँ पर पढ़े लिखे ज्यादा हैं लेकिन जनता ने उनको यहाँ पर वोट नहीं दिया है, तो आप ये कह सकते हैं कि लोगों के बिहाफ में जो है उनके पास सुप्रीम पावर आपको देखने को नहीं मिलेगी। All those functionaries are collectively known as the executive, है ना। पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव भी हो सकते हैं और नॉन पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव भी हो सकते हैं, जिसमें सिविल सर्वेंट वगैरह भी देखने को मिलेंगे। लेकिन इनका काम क्या होता है कि जो भी फंक्शंस होते हैं उनको कैरी आउट करना, है ना। मतलब आप ये कह सकते हैं कि कानून बनाने की जिम्मेदारी जो है वो संसद की है, प्रेसिडेंट की है, लेकिन उस कानून को इंप्लीमेंट करने की जो जिम्मेदारी आप देखोगे वो किसके पास है, वो एग्जीक्यूटिव के पास देखने को मिलेगी, जो कि पॉलिटिकल भी एग्जीक्यूटिव हो सकते हैं और नॉन पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव भी आपको देखने को मिलेगी, जिनको हम यहाँ पर परमानेंट एग्जीक्यूटिव वगैरह भी यहाँ पर कह सकते हैं, ठीक है, या नॉमिनेटिव एग्जीक्यूटिव जो है वो यहाँ पर नॉमिनल एग्जीक्यूटिव जो है वो भी यहाँ पर कह सकते हैं। तो इस तरीके की चीजें जो है वो भी आपसे पेपर में पूछी जा सकती हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में देखो क्या दिया गया है, what is the tenure of the prime minister, है ना। तो गलती से लोग जल्दी से लिख देंगे कि पांच साल यहाँ पर होता है, ठीक है, लेकिन प्राइम मिनिस्टर का जो टेन्योर होता है वो पांच साल का नहीं होता है। The prime minister does not have a fix tenure, ठीक है। सबसे पहले आपको यही लिखना है कि प्राइम मिनिस्टर का कोई फिक्स टेन्योर जो है वो यहाँ पर नहीं है। Normally a prime minister is elected for five year but remains in power till the till he enjoys the majority support, ठीक है। यहाँ पर ही भी लिख सकते हैं, शी भी लिख सकते हैं, ठीक है। मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप दोनों चीजें लिखें, ही और शी। अब यहाँ पर क्या है कि इनका कोई फिक्स टेन्योर आपको देखने को नहीं मिलेगा। मतलब अगर आप देखोगे तो यहाँ पर क्या होता है कि पांच साल के लिए वो यहाँ पर इलेक्ट होते हैं, लेकिन मान लो कि उनकी पॉलिटिकल पार्टी फिर से जीत गई, उनके पास मेजोरिटी है, तो वो कंटिन्यू रहेंगे, है ना। ऐसा कुछ नहीं होता कि पांच साल में उनको हटाना पड़ेगा, किसी दूसरे को लेकर आना पड़ेगा। वो तो क्या है कि वो इलेक्शन पांच साल में होते हैं, अगर जीत जाएंगे तो कंटिन्यू रहेगा टेन्योर उनका, है ना। और अगर मान लीजिए कि नहीं जीते तो फिर उनकी जगह पर कोई और आ जाएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आपको ये शब्द जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पर आपको लिखना है फिक्स टेन्योर जो है वो यहाँ पर उनका नहीं होता है, ठीक है। तो यही बात आपको यहाँ पर दो नंबर में जो है वो आपको बतानी है।
Who are cabinet ministers, ठीक है, कैबिनेट मिनिस्टर जो है वो यहाँ पर कौन से होते हैं? आपको मैंने काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के बारे में पढ़ाया था, है ना, उसमें मैंने अलग अलग तरीके के मिनिस्टर्स के बारे में पढ़ाया है ना, जैसे कैबिनेट मिनिस्टर कौन से होते हैं, स्टेट मिनिस्टर कौन से होते हैं, मिनिस्टर ऑफ स्टेट, है ना, फिर उसके बाद इंडिपेंडेंट चार्ज वाले भी मैंने आपको बताए थे। तो कैबिनेट मिनिस्टर्स के बारे में पूछा जा रहा है कि कैबिनेट मिनिस्टर्स कौन से हैं। They are usually the top level leaders of the ruling party और parties who are in charge of the major ministries like defence, railway, foreign affair etcetera. Normally all the major decisions are taken by these ministers. ठीक है, अब क्या होता है कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर में भी अगर आप देखोगे ना तो पचास साठ यहाँ पर मंत्री लोग होते हैं। अब सबको बिठाना है ना, फिर किसी टॉपिक के ऊपर डिस्कशन करना, तो वो चीज़ें क्या है कि काफ़ी जो है वो कॉम्प्लेक्स हो जाती हैं। ठीक है, तो अब क्या होता है कि जो कैबिनेट मिनिस्टर्स होते हैं ना, इनमें आप ये मान सकते हैं कि जो इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्रीज वाले हैं, ठीक है, जैसे railway, foreign affair, defence minister वगैरह, तो ये चीज़ आपको देखने को मिलेगी। तो ये लोग क्या करते हैं कि ये मिलते जुलते हैं, आपस में डिसीजन यहाँ पर लेते हैं, जो भी बेसिकली डिसीजन होते हैं वो इन्हीं मिनिस्टर्स के द्वारा जो है वो लिए जाते हैं, इन्हीं मिनिस्ट्रीज के द्वारा लिए जाते हैं। फिर उसके बाद काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को इसके बारे में बता दिया जाता है, फिर वो चीज़ें जो है वो फाइनल हो जाती हैं। ठीक है, एक और टर्म होता है जिसको बोलते हैं किचन कैबिनेट। ठीक है, इसे क्या बोलते हैं? इसे बोलते हैं किचन कैबिनेट। तो किचन कैबिनेट में बेसिकली क्या होता है कि जो भी रूलिंग प्राइम मिनिस्टर आपको देखने को मिलेंगे, उनके जो यहाँ पर कुछ भरोसे वाले लोग होते हैं, ठीक है, मतलब मिनिस्टर्स भी बहुत सारे हैं, अब उनमें से कुछ इंपॉर्टेंट लोगों का जो है तीन चार लोग जब मिलकर यहाँ पर एक कैबिनेट बनाते हैं उसको हम किचन कैबिनेट बोलते हैं। तो ये टर्म भी आपको देखने को मिलेगा आगे की क्लासेस में, आप इसके बारे में भी पढ़ोगे। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये हाई ऑर्डर थिंकिंग स्किल का क्वेश्चन है, क्योंकि सीबीएसई में कुछ क्वेश्चन जो है वो कॉम्पिटेंसी बेस्ड भी यहाँ पर आपसे पूछे जाएंगे। The constitution of India has made necessary provision for ensuring independence of judiciary, justify your answer by giving two reasons. ठीक है, मतलब हमारे देश में जो जुडिशरी है उसकी इंडिपेंडेंस को यहाँ पर इंश्योर करने के लिए हमारे संविधान में अलग अलग तरीके के प्रोविजंस जो है वो आपको देखने को मिलेंगे, है ना। तो इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट को जस्टिफाई करने के लिए आपको दो रीजन जो है वो यहाँ पर देने हैं। पहला रीजन क्या है कि द जजेस are appointed by the executive on the basis of the prescribed qualification and according to a well established procedure, है ना। मतलब आप ये कह सकते हैं कि जो जजेस यहाँ पर होते हैं, ठीक है, चाहे सुप्रीम कोर्ट के देख लो, हाई कोर्ट के देख लो, उनका जो अपॉइंटमेंट यहाँ पर क्या होगा, किसके द्वारा होगा, ये एक प्रेसिडेंट के द्वारा जो है वो यहाँ पर किया जाता है। और मैंने आपको ये बताया था कि जो जजेस का अपॉइंटमेंट होता है ना, उसका एक कोलिजियम सिस्टम होता है। अब जैसे मान लीजिए कि सुप्रीम कोर्ट में करना है, ठीक है, तो सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस वगैरह होंगे, सीनियर जज, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, वो कोलिजियम सिस्टम यहाँ पर होगा, है ना। मतलब उसमें क्या होता है कि उसमें अगर आप देखोगे तो उसमें आपके जो supreme chief justice of India होते हैं और कुछ जो सीनियर जजेस होते हैं, ठीक है, उनका एक ग्रुप होता है जिसको कोलिजियम बोलते हैं। अब कोलिजियम क्या करेगा, कुछ नेम यहाँ पर रिकमेंड करेगा, है ना। अब ये नेम जो है वो किसको भेजे जाएंगे, जो हमारी मिनिस्ट्री है उसको भेजे जाएंगे, है ना, जो सरकार है उसको भेजे जाएंगे। सरकार रिकमेंड करेगी, कैबिनेट जो है वो प्रेसिडेंट को यहाँ पर बोलेगा कि आप इनको अपॉइंट कर दीजिए, तो वो अपॉइंट कर दिए जाएंगे। और जो सीनियर मोस्ट जजेस होते हैं वो यहाँ पर आपको चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया या किसी भी हाई कोर्ट के जो जजेस हैं वो आपको बनते हुए दिखाई देते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या है कि आप ये देख सकते हैं कि एक वेल इस्टेब्लिश्ड यहाँ पर प्रोसीजर है, है ना, और इसमें कोशिश ये करी गई है कि जो एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव है उसका ज़्यादा इंटरफेरेंस यहाँ पर ना हो, है ना। तो आपस में ही जो चीज़ें हैं वो आपको देखने को मिलेंगी। जजेस can not be removed at the whims of the executive, है ना, कि एग्जीक्यूटिव के अगेंस्ट यहाँ पर जो है वो डिसीजन निकल कर सामने आ रहे हैं, तो एग्जीक्यूटिव ने क्या कर दिया कि जो जजेस हैं उनको यहाँ से हटा दिया, है ना। जजेस को रिमूव नहीं किया जा सकता। आज के टाइम पीरियड पर भारत देश में हम जब इस सेशन को देख रहे हैं तब तक कोई भी जज जो है उसको ना तो सुप्रीम कोर्ट से हटाया गया ना तो हाई कोर्ट से हटाया गया, ठीक है। तो ये चीज़ें नहीं हटाई गई और उनको हटाने का जो प्रोविजन है ना वो भी यहाँ पर बहुत डिफिकल्ट है। ऐसे नहीं होगा कि कुछ भी आपने जो है वो यहाँ पर क्या कर दिया कि जो कोई भी प्रोसीजर लेकर आप जजेस को यहाँ पर रिमूव करने लग गए, ठीक है। उसका एक बहुत कठिन जो है वो प्रोसेस है और उस प्रोसेस को कंप्लीट कर पाने अपने आप में जो है वो मुश्किल देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये चीज़ आप यहाँ पर देख सकते हैं। Who appoint the chief justice of India and the other जजेस, ठीक है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और जो अदर जजेस होते हैं, है ना, वो यहाँ पर उनको कौन अपॉइंट करता है? The president of India appoint the chief justice of India. The president consult the जजेस of the Supreme Court and the High Court while making appointment of the other जजेस, ठीक है। सिंपल सी आपकी किताब में यही डेफिनेशन लिखी गई है, तो इसको आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे। अब जैसे क्या होता है कि सुप्रीम कोर्ट के जो सबसे सीनियर मोस्ट जज होते हैं उनको चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बोलते हैं, है ना। अब अगर मान लीजिए कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस का अपॉइंटमेंट यहाँ पर करना है, है ना, तो आप ये कह सकते हैं कि कोलिजियम सिस्टम के तहत जो है वो यहाँ पर किया जाएगा। और हाई कोर्ट वगैरह के जजेस वगैरह का अपॉइंटमेंट वगैरह करना है, या हाई कोर्ट के भी चीफ जस्टिस होते हैं, तो हाई कोर्ट के जब चीफ जस्टिस का अपॉइंटमेंट होगा ना, तो सुप्रीम कोर्ट के जो chief justice of Supreme Court है उनसे कंसल्ट करेंगे। और उसके बाद यहाँ पर क्या होगा कि जो हाई कोर्ट के जजेस का अपॉइंटमेंट होगा चीफ जस्टिस के अलावा, तो चीफ जस्टिस के साथ भी कंसल्ट किया जाएगा, राज्य के जो राज्यपाल हैं उनसे भी यहाँ पर कंसल्ट किया जाएगा। तो जो भी यहाँ पर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और जो अदर जजेस हैं इनका अपॉइंटमेंट जो है ये प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा यहाँ पर किया जाता है, ठीक है। तो इस पॉइंट को आपको अच्छी तरीके से ध्यान रखना है। चलिए, what are the powers and functions of the prime minister of India, है ना, मतलब प्राइम मिनिस्टर की जो पावर्स एंड फंक्शन है ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको ध्यान रखना है कि भाई आपको ये बताना है कि जो प्राइम मिनिस्टर है उनके पावर्स एंड फंक्शंस यहाँ पर आपको क्या देखने को मिलेंगे, ठीक है। यहाँ से ये कॉमा हटा लीजिएगा, तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि जो पावर्स एंड फंक्शन है प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया के वो यहाँ पर क्या है ये बताइए। Prime minister is the head of the central government, है ना, ये मैंने आपको बताया कि रूलिंग जो गवर्नमेंट होती है उसकी हेड कौन है, प्राइम मिनिस्टर है। All the power vested in the president are actually exercised by the council of ministers under the leadership of the prime minister. अब देखो क्या होता है कि प्रेसिडेंट पोस्ट है, लेकिन प्रेसिडेंट अपने हिसाब से बहुत ज्यादा डिसीजन यहां पर नहीं ले सकता। उसको गाइड कौन करेंगे, उसको गाइड करेंगे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, जिसके हेड कौन होते हैं, जिसके हेड प्राइम मिनिस्टर आपको देखने को मिलेंगे। As a matter of fact the most powerful office in the central government is that of the prime minister, ठीक है। अगर आप देखोगे तो यहां पर क्या होता है कि अगर हम सेंट्रल गवर्नमेंट में देखेंगे ऑफिस एक, तो सबसे ज्यादा पावरफुल कौन सा होता है, प्राइम मिनिस्टर, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर जो है वो अलग-अलग तरीके के काम आपको करते हुए दिखाई देते हैं। अब अगर हम इनके फंक्शंस के बारे में यहां पर देखेंगे तो इनका फंक्शंस यहाँ पर क्या क्या है, पावर्स एंड फंक्शंस के बारे में, ठीक है। तो क्या होता है कि जब इनका अपॉइंटमेंट यहाँ पर होगा उसके बाद इनकी टीम में कौन कौन लोग होंगे, है ना, मतलब जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होंगे वो कौन होंगे, तो वो क्या करते हैं कि प्राइम मिनिस्टर एडवाइस देते हैं किसको, प्रेसिडेंट को, और उनके बेसिस पे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को अपॉइंट किया जाता है। He allocate portfolio among the ministers, ठीक है, अलग अलग जो मिनिस्टर्स हैं उनको कौन कौन सा डिपार्टमेंट यहाँ पर देना है वो यहाँ पर जो है वो आपको देखने को मिलेगा। He can drop any minister, ठीक है, अगर किसी ने अच्छा काम नहीं किया या कोई दूसरे लोग हैं तो उनको ड्रॉप भी कर सकते हैं। He presided over the meeting of the council of minister. जब भी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की मीटिंग यहाँ पर होगी, जो मिनिस्टर्स का ग्रुप है उनकी जब मीटिंग होगी तो उसके हेड कौन होंगे, वो प्राइम मिनिस्टर होंगे। He decide about the policies of the government, government की जो पॉलिसीज है वो कैसे रन करेंगी उसमें प्राइम मिनिस्टर का कंट्रोल होगा। He coordinate the work of different ministers, ठीक है, मतलब यहाँ पर क्या है कि ये डब्ल्यू है, ठीक है, डब्ल्यू ओ आर के, जो भी यहाँ पर क्या होते हैं कि अलग अलग मिनिस्टर्स वगैरह आपको देखने को मिलेंगे, उनके वर्क को कोऑर्डिनेट करने का जो काम होता है वो कौन करता है, प्राइम मिनिस्टर करेंगे। He is also the chairman of the planning commission, है ना, जो फाइव ईयर प्लान वगैरह चलाए गए थे हमारे देश में, तो जो प्लानिंग कमीशन होता है जिसको अभी नीति आयोग ने रिप्लेस कर दिया है। नीति आयोग क्या होता है कि जैसे पहले प्लानिंग कमीशन था, अब नीति आयोग एक नया ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पर आ गया है, ठीक है। So he is also the chairman of planning commission. Planning commission के जो चेयरमैन होते हैं वो हमेशा प्राइम मिनिस्टर होते थे, लेकिन अब ये ऑफिस यहाँ पर हटा दिया गया है। The entire government is associated with the name of the prime minister, ठीक है। जब भी हम यहाँ पर सरकार की बात करेंगे तब क्या होगा कि जो प्राइम मिनिस्टर होंगे एक्चुअली हम उन्हीं को यहाँ पर कंसीडर कर रहे होते हैं। तो इसलिए यहाँ पर क्या होता है कि इनके बहुत सारे पावर्स और बहुत सारे फंक्शंस आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Write a note on the vice president of India, ठीक है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में ये बताइएगा कि इस टाइम पर भारत के जो वाइस प्रेसिडेंट हैं उनका नाम क्या है, ठीक है, इसका आंसर कमेंट सेक्शन में देना। अब क्या करते हैं कि वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया पे नोट लिखना है, है ना, तो ये मैं इसलिए बोला आपसे नाम लिखने को कि आप इस आंसर पे भी जो है ना चीजों को इंक्लूड कर सकते हैं कि करंटली ये पर्सनैलिटी है जो कि हमारे देश के वाइस प्रेसिडेंट है। Vice president perform the duties and the functions of a president in his absence और इलनेस, ठीक है। अगर मान लीजिए कि कभी जो आपके ये फुल स्टॉप यहां पर नहीं लगाना है, तो यहां पर क्या है कि जैसे प्रेसिडेंट है अगर वो एब्सेंट है, है ना, कोई दूसरा काम में यहाँ पर बिजी हैं, या आप कह सकते हैं कि बीमार हो गए हैं, है ना, या एक्चुअली उनकी यहाँ पर डेथ हो गई है, तो ऐसे केस में क्या होते हैं कि जो वाइस प्रेसिडेंट होते हैं वो प्रेसिडेंट की ड्यूटीज को यहाँ पर परफॉर्म करेंगे। If the president resign और dies in office the vice president officiate till a new president is elected, ठीक है। मतलब आप ये कह सकते हैं कि जब प्रेसिडेंट यहाँ पर क्या हो गए हैं कि ऑफिस में उनकी डेथ हो गई है या उन्होंने रिजाइन वगैरह कर दिया है, तो ऐसा नहीं होगा कि हमारे देश में राष्ट्रपति का जो पद है वो खाली रहेगा, है ना। तो उसकी जगह पर क्या करेंगे कि जो वाइस प्रेसिडेंट है जब तक नए प्रेसिडेंट को इलेक्ट नहीं किया जाता तब तक उनको ऑफिस में यहां पर बिठाया जाएगा। Vice president is also the ex officio chairman of the Rajya Sabha, ठीक है। जैसे आपने देखा होगा लोकसभा में स्पीकर होते हैं, है ना, राज्यसभा में कौन होते हैं, राज्यसभा में आपको जो है वो चेयरमैन देखने को मिलेंगे, और वो चेयरमैन कौन होता है, vice president. The vice president in our country is elected for five years by an electoral college. Electoral college मतलब क्या होता है कि जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, ठीक है, जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, मतलब चाहे वो लोकसभा हो चाहे वो राज्यसभा हो, ठीक है। अब इसमें एक बात और आपको ध्यान रखना है कि लोकसभा हो गया और राज्यसभा हो गया, अब इसमें इलेक्टेड मेंबर्स भी, ठीक है, प्लस नॉमिनेटेड मेंबर्स भी, वो लोग यहां पर पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से ये इलेक्शन यहां पर आपको देखने को मिलता है। अच्छा, एक बात मैं आपको और इंटरेस्टिंग सी यहां पर बताता हूं, आपको क्या लगता है कि वाइस प्रेसिडेंट की जो सैलरी होती होगी वो कितनी होती होगी, ठीक है, मतलब आप एक बार कमेंट में भी आंसर करो इसका और मैं आपको बताऊंगा भी। तो क्या होता है कि वाइस प्रेसिडेंट के पास ना दो पोस्ट है, एक तो वाइस प्रेसिडेंट है वो, है ना, दूसरी बात यहां पर ex officio chairman of the Rajya Sabha भी हैं। वाइस प्रेसिडेंट को वाइस प्रेसिडेंट की सैलरी मिलती है जीरो, ठीक है, इनको कोई सैलरी नहीं मिलती वाइस प्रेसिडेंट होने की, लेकिन उनको सैलरी किसकी मिलेगी, क्योंकि वो राज्यसभा के चेयरमैन है, तो इस वजह से यहां पर क्या होता है कि उनको उस चीज की जो सैलरी है वो प्रोवाइड की जाती है। A candidate for the office of the president must be a citizen of India and must be 35 years of age and or above, as well as he must be eligible to mem-, uh, become the member, to be a member of the Rajya Sabha. अगर आपको राज्यसभा का यहाँ पर मेंबर बनना है, है ना, या आप ये कह सकते हैं कि वाइस प्रेसिडेंट अगर आपको बनना है तो आपकी एज 35 ईयर्स होनी चाहिए और आपके अंदर ये भी क्वालिफिकेशंस होनी चाहिए, एलिजिबिलिटी होनी चाहिए कि अगर मान लीजिए कि मैं आपको राज्यसभा में यहाँ पर जो है वो मेंबर बनाना चाहूँ तो आप वो मेंबर भी आसानी से यहाँ पर बन जाओ, ठीक है। तो ये चीजें आपको ध्यान रखना है और इस तरीके से एक प्यारा सा छोटा सा नोट जो है वो वाइस प्रेसिडेंट के ऊपर आप यहां पर लिख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के ऊपर आपको एक नोट लिखना है, ठीक है। Write a short note on the council of minister. The council of minister in our country is headed by the prime minister, ठीक है। मतलब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो होते हैं उसके हेड कौन है, प्राइम मिनिस्टर है। और तीन कैटेगरीज के मिनिस्टर्स आपको देखने को मिलेंगे, है ना, जैसे कैबिनेट मिनिस्टर हो गए, मिनिस्टर ऑफ स्टेट हो गए, deputy minister. It is essential for the members of the council of minister to be member of the either house of the parliament, ठीक है। तो यहां पर क्या है कि ये आपको बताए जा रहे हैं, जैसे कैबिनेट मिनिस्टर हो गए, मिनिस्टर ऑफ स्टेट हो गए, डेप्यूटी मिनिस्टर हो गए, और ये चीज भी जो है इसको आप नीचे लिख दीजिएगा, ठीक है, नीचे करके लिखना। तो ये इसेंशियल यहां पर होता है कि जो भी मेंबर्स वगैरह यहां पर होंगे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के, या तो वो क्या हो कि लोकसभा के मेंबर हो या तो राज्यसभा के मेंबर हो। और अगर मान लीजिए कि उस टाइम पर वो मेंबर नहीं है जब उनको मंत्री बनाया गया, तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि छह महीने के अंदर उनको या तो लोकसभा का मेंबर बनना होगा या तो राज्यसभा का। अगर नहीं बन पाते हैं तो उनको फिर उस पोस्ट से जो है वो यहां पर हटा दिया जाएगा, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है, ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज है जो मैंने आपको बताई है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, और अगली बात यहां पर और भी देख लीजिए, if a minister is not a member of the parliament, वही मैंने आपको सिक्स मंथ वाला जो बताया है, the ministers are individually responsible for their ministries and department, ठीक है। The responsibility is enforced through the prime minister, जो भी यहां पर काम करना है उनकी मिनिस्ट्रीज में, वो जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज दी जाएगी वो किसके द्वारा दी जाएगी, प्राइम मिनिस्टर के द्वारा, ठीक है। The council of minister remains in power as long it enjoy the support of the majority in the Lok Sabha, ठीक है। तो जब तक यहां पर मिनिस्टर्स कब तक रहोगे, जब तक आपके पास मेजोरिटी रहेगी और जब तक आपको रिप्लेस नहीं किया जाएगा तब तक आप लोग मिनिस्टर यहां पर रह सकते हैं। चलिए आपको ये बताना है राज्यसभा का कॉम्पोजिशन क्या होता है। Give briefly the composition of the Rajya Sabha, ठीक है। Second house of the India's parliament is called the Rajya Sabha और द काउंसिल ऑफ स्टेट, ठीक है। दोनों नाम याद रखना है, काउंसिल ऑफ स्टेट भी बोलते हैं, राज्यसभा भी बोलते हैं, और इसको ही हम यहाँ पर अपर हाउस भी जो है वो यहाँ पर कहते हैं, ठीक है, upper house. The Rajya Sabha represent the state, its total represent the states, ठीक है, स्टेट्स को यहाँ पर रिप्रेजेंट करता है, और इसकी जो टोटल स्ट्रेंथ है वो 250 है, है ना। और 12 जो यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे वो प्रेसिडेंट के द्वारा नॉमिनेट किए जाते हैं art, literature, science, social science की फील्ड से या सोशल सर्विस की फील्ड से। A member of the Rajya Sabha is elected for 6 years with 1/3 retiring every second year. It is never without numbers, ठीक है। मतलब यहाँ पर क्या है कि आपको यहाँ पर इट करना है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है कि राज्यसभा में अगर आप देखोगे तो यहाँ पर क्या होता है कि ये कभी भी आपको जो है वो ऐसा नहीं लगेगा कि यहाँ पर कोई मेंबर्स नहीं है, ठीक है। नंबर्स की जगह पर अगर आप मेंबर्स भी लिखना चाहोगे तो मेंबर्स भी जो है वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये थोड़ा सा एक कॉम्पोजिशन हो गया राज्यसभा का, और इसमें अगर आप ऐड करना चाहोगे तो ये सब पॉइंट को जो है वो पॉइंट के फॉर्मेट में भी आप लिख सकते हो, ठीक है। तो जैसा भी आपको सुटेबल लगे, ठीक है, कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं है। पैराग्राफ में लिखते हो तो भी जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं उनको यहाँ पर अंडरलाइन कर देना, तो उससे आपको आंसर्स में जो है वो अच्छे नंबर मिलेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, can we say that the political executive is more powerful in the presidential system than in parliamentary system? ठीक है, दो तरीके के सिस्टम होते हैं, एक पार्लियामेंट्री सिस्टम है और एक प्रेसिडेंशियल सिस्टम है। जैसे यूएस में अगर आप देखोगे ना तो सारा काम जो है वो यहाँ पर कौन करते हैं, वो यहाँ पर प्रेसिडेंट करते हैं। हमारे देश में अगर आप देखोगे तो कौन सा काम होता है भाई, पार्लियामेंट में जो काम होते हैं वो आपको ज्यादा देखने को मिलेंगे। तो क्या होता है कि जहां पर प्रेसिडेंट का यहाँ पर ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है, जैसे यूएस में, तो वहां पर वो प्रेसिडेंशियल सिस्टम आपको देखने को मिलेगा। इंडिया में क्या है, पार्लियामेंट है, पार्लियामेंट में कानून वगैरह बनते हैं, लोकसभा, राज्यसभा, प्रेसिडेंट वगैरह, तो इस तरीके से होगा। तो इंडिया में ये, तो अब ये बोला जा रहा है कि प्रेसिडेंशियल सिस्टम में जो पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव होते हैं उनके पास ज्यादा पावर होती है as compare to parliamentary system. मतलब हमारे देश में जो प्राइम मिनिस्टर हैं उनसे ज्यादा जो यूएस के प्रेसिडेंट हैं वो ज्यादा पावरफुल है। तो आपको बताना है कि ये सही है कि गलत है, तो इसमें बोलना है आपको कि not really, है ना। अब इसका कारण आपको बताना है। समटाइम स्ट्रेंथ बिकम्स वीकनेस, कई बार क्या होता है कि जो आपकी स्ट्रेंथ होती है ना वो आपकी वीकनेस भी होती है, ठीक है। In a presidential system two different parties can run two different centre of power. Often the president can not get the parliament to support her और हिज पॉलिसीज, ठीक है। अब यहां पर क्या होता है कि जैसे यूएस के केस में अगर आप देखोगे तो क्या होता है कि यहां पर आपको डेमोक्रेटिक भी देखने को मिलेंगे, ठीक है, डेमोक्रेटिक हो गए, और यहां पर आपको रिपब्लिकन देखने को मिलेंगे, है ना। ये दो पॉलिटिकल पार्टीज है, जैसे हमारे यहाँ पर दो मेजर पार्टीज है ना, उसी तरीके से डेमोक्रेटिक और रिपब्लिकन पार्टी है, ठीक है। जैसे अगर आप डोनाल्ड ट्रंप के बारे में देखेंगे तो डोनाल्ड ट्रंप रिपब्लिकन पार्टी के हैं, जो बाइडन को देखोगे तो वो डेमोक्रेटिक पार्टी के हैं। तो अब क्या होगा कि वहां पर जो कांग्रेस है, है ना, सेनेट आपको देखने को मिलेगा, वहां पर क्या होता है कि दोनों पार्टीज के मेंबर होते हैं। तो कई बार क्या होता है कि जो दूसरी पार्टी, अब जैसे डेमोक्रेटिक पार्टी के प्रेसिडेंट है तो रिपब्लिकन वाले उनको सपोर्ट नहीं करते हैं, है ना। तो ये चीज भी आपको देखने को मिलेगी। In a parliamentary system the some party control political executive and the parliament. मतलब आप ये कह सकते हैं कि जो भी यहाँ पर सेम पार्टी होती है वो क्या करती है कि जो पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव होते हैं उनको भी कंट्रोल करती है और पार्लियामेंट को भी कंट्रोल करती है, दोनों चीजें, है ना। जिसके पास मेजोरिटी होगी वो पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव को अपॉइंट करेंगे, मतलब prime minister, council of minister, ये सब चीजें, और पार्लियामेंट को भी कंट्रोल करेंगे। So the political executive can work without obstacles, ठीक है। तो पार्लियामेंट में क्या होता है कि सपोर्ट है, और सपोर्ट होगा तो बिना किसी रोक टोक के काम करेंगे। और वहां पर क्या होता है, यूएस में दोनों सिस्टम जो है वो साथ में चलते हुए दिखाई देंगे। डेमोक्रेटिक का अलग यहाँ पर जो है वो माइंडसेट होगा और बाकी जो लोग हैं उनका अलग माइंडसेट होगा। तो इस तरीके से ये पूरा का पूरा काम आपको वहां पर देखने को मिलता है। तो हम ये नहीं कह सकते हैं कि जो प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ सिस्टम आपको देखने को मिलेगा वहां पर क्या होता है कि पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव जो है वो पावरफुल है। कई बार क्या होते हैं कि डिफरेंसेस आपको देखने को मिल जाते हैं। How are ministers appointed in India? जो भी मिनिस्टर्स होते हैं उनको इंडिया में कैसे अपॉइंट किया जाता है, ठीक है। After the appointment of prime minister the president appoint other minister on advice of the prime minister, ठीक है। मतलब जब प्राइम मिनिस्टर यहां पर बोलेंगे कि सर इन लोगों को जो है वो आप यहां पर क्या करिए कि मिनिस्टर के रूप में अपॉइंट कर दीजिए, तो जो प्रेसिडेंट है वो यहां पर अपॉइंट करेंगे। The ministers are usually from the party और the coalition that has the majority in the Lok Sabha, है ना। मतलब जो भी मेजोरिटी वाली पार्टी होती है लोकसभा में, जिसके पास ज्यादा सीट होती है वहीं से मिनिस्टर आते हैं। Prime minister is free to choose ministers as long as they are members of the parliament, ठीक है। लेकिन ये भी याद रखना कि अगर वो उस टाइम पीरियड पर मेंबर नहीं है तो आप ये कह सकते हैं कि छह महीने में उनको मेंबर्स बनना पड़ेगा, लेकिन उनको मिनिस्टर बनाया जा सकता है। Sometime a person who is not a member of parliament can also become a minister, but such a person has to get elected to the one of the houses of parliament within six month of the appointment as minister. तो उनको मिनिस्टर यहां पर बना दिया जाएगा, ठीक है। तो ये तरीका होता है और इस तरीके से जो है वो मिनिस्टर्स हमारे देश में अपॉइंट किए जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, हाई ऑर्डर थिंकिंग स्किल का क्वेश्चन है ये, ठीक है। मतलब इसमें थोड़ा सा आपको अपना दिमाग लगाना है। Do you agree that the president remains a nominal executive, how is he elected? ठीक है, मतलब प्रेसिडेंट जो है, आप ये सोचते हो क्या कि प्रेसिडेंट जो है वो एक नॉमिनल एग्जीक्यूटिव है नाम मात्र के, और ये कैसे इलेक्ट होते हैं ये आपको बताना है। So president is not elected directly by the people, है ना। मतलब लोग यहां पर क्या करते हैं कि प्रेसिडेंट को डायरेक्टली इलेक्ट नहीं करते, मतलब हम वोट नहीं डालते। The constitution had set up a very elaborate and complex system for the election of president. The president is elected by all of the elected MPs and MLAs in the country. याद रखिएगा इसमें इलेक्टेड की बात हो रही है, मतलब इसमें नॉमिनेटेड मेंबर्स पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। Their votes have different values depending on how many people they represent, ठीक है। मतलब यहां पर क्या होता है कि वो डिपेंड करता है कि भाई कहां से आ रहे हो आप, है ना, उसकी वोट की वैल्यू होती है। मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की वोट की वैल्यू अलग होगी, है ना, विधानसभा की वोट की वैल्यू अलग होगी, इस तरीके से वोट की वैल्यू होती है, जिसको हम यहाँ पर इलेक्टोरल कॉलेज जो है वो यहाँ पर कहते हैं। जो मैंने आपको जब अभी वाइस प्रेसिडेंट वाला बताया था ना, तो इनका भी इलेक्टोरल कॉलेज होता है। Their votes are counted through a complicated system called single transferable vote system, ठीक है। This complicated system of election meet two aims. The president can be seen to represent the entire nation. At the same time, the president can never claim the kind of direct popular mandate that the prime minister can, ठीक है। अब इसमें क्या होता है कि सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम की बात हो रही है, ठीक है। अब जैसे मान लीजिए, इसको मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूं।
इसमें क्या होता है ना, जैसे दो लोग हैं तो अब यहाँ पर क्या होगा कि अगर 50 50 51 49 हो गया तो तो जीत जाएंगे। अब जैसे मान लीजिए कि चार कैंडिडेट है, मैं एग्जांपल आपको बता रहा हूं, ठीक है। तो अब यहां पर क्या हुआ कि जैसे एग्जाम्पल के तौर पर देखिए, ये एक कैंडिडेट हो गया ए, एक कैंडिडेट हो गया बी, एक कैंडिडेट हो गया सी, एक कैंडिडेट हो गया डी, ठीक है, ये चीजें हो गई। अब यहां पर अगर आप देखोगे तो जैसे मान लो एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूं, आपको चॉइस देनी है, है ना। जैसे आपने यहां पर इनको दिया पहली चॉइस, है ना, इनको दिया दूसरी चॉइस, इनको दिया तीसरी चॉइस और इनको दिया चौथी चॉइस। इसी तरीके से सबको अलग अलग लोगों ने चॉइस दिया होगा। अब अगर मान लीजिए कि इनको मिले यहां पर 36% वोट, ठीक है, और उसके बाद यहां पर क्या है, इनको मिले 26% वोट, ठीक है। उसके बाद अगर आप देखोगे तो इनको यहां पर 10% वोट यहां पर मिले हैं, ठीक है, 10% और इनको भी 10%, तो ये दोनों तो एलिमिनेट हो गए। अब इन दोनों में से जो भी यहां पर रिजल्ट होगा वो डिसाइड हो जाएगा। तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम। इसमें क्या होता है कि एक ही को नहीं इलेक्ट करना है, आपको चॉइस देनी होती है, ठीक है। और इससे यहां पर क्या होगा कि अब सब लोग यहां पर पार्टिसिपेट कर रहे हैं, इलेक्टेड लोग यहां पर पार्टिसिपेट करते हैं वोटिंग में, है ना, नॉमिनेटेड नहीं कर रहे हैं ना। तो इससे क्या होता है कि डायरेक्टली और इनडायरेक्टली जो लोग यहां पर इलेक्ट हुए जनता के द्वारा, वो लोग प्रेसिडेंट को यहां पर सिलेक्ट कर रहे हैं, है ना। लेकिन साथ ही साथ आपको ये ध्यान रखना है कि ये पॉपुलर मैंडेट नहीं है, है ना, मतलब प्रेसिडेंट को डायरेक्ट इलेक्शन से नहीं कर रहे, मतलब डायरेक्टली इलेक्टेड जो यहां पर रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनके द्वारा उनको सिलेक्ट किया जाता है, लेकिन जनता जो है वो डायरेक्टली यहां पर नहीं करती है, ठीक है। This ensure that the president remains a nominal executive, और इसी वजह से यहां पर क्या होता है कि प्रेसिडेंट जो है वो एक नॉमिनल एग्जीक्यूटिव की तरह आपको देखने को मिलेगा। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह भी ध्यान रखना है कि प्रेसिडेंट के बिहाफ में जितने भी यहां पर काम होते हैं सरकार के, वो कौन करता है भाई, वो यहां पर आपको प्राइम मिनिस्टर जो है वो आपको करते हुए दिखाई देते हैं, है ना। और इसी वजह से क्या है कि जो प्राइम मिनिस्टर होते हैं उनको हम रियल एग्जीक्यूटिव कहते हैं और जो प्रेसिडेंट होते हैं उनको हम नॉमिनल एग्जीक्यूटिव के नाम से जानते हैं। तो I hope ये क्वेश्चन आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया। तो हमारा जो अगला सेगमेंट यहाँ पर होने वाला है, इसमें हम लॉन्ग आंसर टाइप के क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। टोटल 15 मैंने आपको शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस यहाँ पर करा दिए हैं, अब हम 15 लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस यहाँ पर करने वाले हैं, ठीक है। तो आज का पहला क्वेश्चन देखिए दिया हुआ है कि why is there a need for political institution, ठीक है। पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस जो होते हैं, ठीक है, जिसमें लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी वाली ब्रांच आपको यहाँ पर देखने को मिलती है। तो आपको ये बताना है कि इसमें यहाँ पर हमारा जो पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन है इसकी नीड क्या है, जरूरत यहाँ पर क्यों होती है। अब इस चीज को जस्टिफाई करना है आपको, ठीक है। अब ये 5 नंबर में भी आ सकता है, 3 नंबर में भी आ सकता है, कहीं पर भी आ सकता है, तो उसके अकॉर्डिंग हम चीजों को यहाँ पर प्रिपेयर कर लेते हैं। देखिए सबसे पहला पॉइंट जो यहाँ पर दिया गया है यह है टू टेक डिसीजंस, ठीक है। मतलब डिसीजंस लेने के लिए जो है वो यहाँ पर क्या होने चाहिए, जो पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस हैं वो यहाँ पर देखने को मिलने चाहिए, ठीक है। मतलब countries need political institutions to take decisions regarding the welfare of the people, है ना। Institution formulate various policies and programmes, ठीक है। मतलब लोगों के भले के लिए जो पॉलिसीज यहाँ पर होती हैं उनके ऊपर डिसीजन लेना और उन फॉर्मुलीज जो यहाँ पर आपके पॉलिसीज वगैरह होती हैं, है ना, या प्रोग्राम्स होते हैं, उनको फॉर्मुलेट करना, बनाना, ये सब काम किसका होता है? ये पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस का होता है। जैसे आपने देखा है ना कि संसद में अलग अलग कानून यहाँ पर बनते हैं, फिर पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव जो होते हैं उसको यहाँ पर इंप्लीमेंट करते हैं। फिर उसके बाद इंप्लीमेंटेशन के लिए भी यहाँ पर जो है वो हमको इंस्टीट्यूशंस की यहाँ पर जरूरत पड़ेगी। The decisions which have been taken are to be implemented, so countries need institution to implement the decision. ठीक है, अब जैसे पार्लियामेंट ने यहाँ पर कोई कानून बना दिया है ना, अब उसका इंप्लीमेंटेशन होगा, तो इंप्लीमेंटेशन कौन करेंगे? एग्जीक्यूटिव जो ब्रांच है यहाँ पर, है ना। मैंने तीन इंस्टीट्यूशंस आपको बताए थे, एक तो लेजिस्लेटिव और दूसरा हो गया आपका एग्जीक्यूटिव और तीसरा हो गया आपका जुडिशरी, है ना। तो इसलिए इंप्लीमेंटेशन यहाँ पर यह बताया गया है। टू सॉल्व द डिस्प्यूट, अगर मान लीजिए कि कोई यहाँ पर कोई डिस्प्यूट वगैरह यहाँ पर हो जाता है तो लोग कहाँ पर जाते हैं भाई? लोग कोर्ट में जाते हैं। Institutions are also needed to solve the dispute between the various institutions. जनता के भी डिस्प्यूट हो सकते हैं, सरकार और जनता के भी हो सकते हैं, और सरकार और सरकार के बीच में भी प्रॉब्लम्स यहाँ पर हो सकती हैं। ठीक है, तो उन सब का निवारण जो होगा, सॉल्यूशन जो मिलेगा वो कहां पर मिलेगा? जुडिशरी में। टू टेक राइट डिसीजंस, ठीक है, अब यहाँ पर एक और पॉइंट लिखा हुआ है कि जो सही निर्णय होते हैं उनके लिए भी यहाँ पर पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस का होना जरूरी है। Institutions helps the government to take the right decision. ठीक है, अब कभी मान लीजिए कि इतने सारे लोग यहाँ पर इन्वॉल्व हैं पूरी की पूरी डिसीजन मेकिंग में, अगर कोई प्रॉब्लम यहाँ पर आ जाती है तो उस प्रॉब्लम को कैसे टैकल करना है, किस तरीके से सॉल्व करना है, तो ज़्यादातर लोग अगर डिस्कस करेंगे तो कोई प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं आएगी और जो डिसीजन होगा वो सही आपको देखने को मिलेगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिसके बेसिस पे आप ये कह सकते हैं कि पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन जो है उनकी ज़रूरत होती है। अगर मान लीजिए कि यही क्वेश्चन पांच नंबर में आ गया है ना, तो आप क्या करना कि आप लोग एग्जाम्पल वगैरह भी यहाँ पर ऐड कर सकते हो। ठीक है, जैसे टू टेक डिसीजंस, ठीक है, तो पार्लियामेंट वाला मेंशन कर देना, इंप्लीमेंटेशन तो कैबिनेट हो गया है ना, या फिर आप ये कह सकते हैं कि जो आपके सिविल सर्वेंट्स होते हैं वो कैसे इंप्लीमेंट करते हैं, जुडिशरी का एग्जाम्पल दे देना। और इसमें जो मैंने आपको अभी एक्सप्लेन किया कि ज़्यादा लोग अगर डिसीजन मेकिंग में पार्टिसिपेट करेंगे तो चीज़ों के गलत होने की संभावनाएं जो हैं वो यहाँ पर आपको कम देखने को मिलेंगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव और परमानेंट जो एग्जीक्यूटिव है, है ना, उनके बीच में आपको डिफरेंस यहाँ पर बताना है। ये मैंने आपको जब वन शॉट रिवीजन यहाँ पर बताया था तब भी मैंने बताया था कि ये क्वेश्चन सेम टू सेम इसी तरीके से पेपर में आ जाता है, है ना, कि पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव और परमानेंट एग्जीक्यूटिव के बीच में डिफरेंस बताइए। Political executive they are elected by the people, है ना, they are appointed by the government. ठीक है, मतलब यहाँ पर क्या है कि इसमें इलेक्शन होंगे, इसमें क्या होगा कि जो एग्जामिनेशन वगैरह आप क्वालिफाई कर रहे हो उसको क्वालिफाई करने के बाद आपको सरकार के द्वारा जो है वो यहाँ पर अपॉइंट किया जाता है। They are makers of law and policies, जो भी कानून होते हैं, जो भी पॉलिसीज वगैरह होती हैं, है ना, वो इनके द्वारा बनाई जाती हैं। क्यों? क्योंकि जनता का यहाँ पर शासन है, जनता के द्वारा जो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव यहाँ पर होते हैं वो काम करते हैं। दे आर इन चार्ज, ठीक है, of execution of the policies of the government. ठीक है, मतलब इनके पास क्या काम है कि जो भी पॉलिसीज यहाँ पर बनाई गई हैं किनके द्वारा, सरकार के द्वारा, है ना, या जो भी पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव होते हैं उनके द्वारा, उनको एग्जीक्यूट करने का जो काम होता है वो किसके पास होता है, परमानेंट एग्जीक्यूटिव के पास आपको देखने को मिलेगा।
दूसरी बात, they are elected by the people and can be change in the next elections, ठीक है। तो अगले इलेक्शन में जो है वो लोग यहाँ पर चेंज होते हुए आपको दिखाई दे सकते हैं। अगर इलेक्शन हार जाएंगे तो ये लोग चेंज हो जाएंगे। They are permanent and remain in office even when the ruling party changes, ठीक है। तो मतलब यहां पर ये बताया जा रहा है कि इन लोगों का जो टेन्योर होता है वो परमानेंट होता है। ऐसा नहीं होगा कि सरकारें चली जाएंगी तो ये लोग भी चले जाएंगे, है ना, क्योंकि उन्होंने एग्जामिनेशन क्वालिफाई किया है, तो जितनी भी रिक्वायरमेंट होगी जब तक इनको रखा जा सकता है तब तक ये आपको देखने को मिलेंगे। अगर मान लीजिए कि एक और पॉइंट आप यहाँ पर मेंशन करें तो इसमें आप यहाँ पर एग्जाम्पल दे सकते हो, जैसे पीएम हो गए, है ना, यहाँ पर आपको कैबिनेट आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर अगर आप एग्जाम्पल देना चाहो तो आईएएस, आईपीएस, है ना, और जो दूसरे सिविल सर्वेंट्स होते हैं, ठीक है, उनका एग्जाम्पल आप दे सकते हैं। तो चार पॉइंट हो जाएंगे आपके, है ना। तो जिस भी तरीके से आपसे एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछा जाएगा उसके अकॉर्डिंग चीजों को आप यहां पर लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अब इसमें यहां पर क्या है कि इसमें कई तरह अलग अलग तरीके के क्वेश्चन यहां पर आ सकते हैं, ठीक है। मैंने आपको एक जो है चार क्वेश्चन का यहां पर सेट यहां पर दिया है। अब इनमें से कोई भी क्वेश्चन यहां पर आएगा, आपको जो आंसर लिखना है वो वही लिखना है। जैसे पहले देखो दिया हुआ है कि compare the power, tenure and working of both the houses of Indian parliament, है ना। मतलब जो लोकसभा है और जो राज्यसभा है उसका पावर आपको बताना है, टेन्योर बताना है, वर्किंग कैसे काम करते हैं, इनको आपको कंपेरिजन करना है, ठीक है। The Lok Sabha is more powerful than the Rajya Sabha, explain by giving three reasons, ठीक है। तीन रीजन आपको देने हैं और जिसकी वजह से आपको ये बताना है कि लोकसभा जो है वो राज्यसभा से ज्यादा पावरफुल है। Which house of the parliament is more powerful in India, give reasons, ठीक है। कौन सा हाउस, मतलब कि लोकसभा ज्यादा पावरफुल है या राज्यसभा है, तो उसके रीजंस आपको देने हैं। Our constitution does give the Rajya Sabha some special power over the state, but the Lok Sabha exercise supreme power, how. तो ये क्या है कि ये अलग अलग तरीके के सवाल आपको यहां पर पूछे जा सकते हैं। लेकिन इसके बाद जो मैं आपको कंटेंट अभी यहां पर प्रिपेयर कराने वाला हूं या जो आंसर बताने वाला हूं, उसको अगर आप प्रिपेयर कर लोगे ना तो ये चारों क्वेश्चन आपके यहां पर कंप्लीट हो जाएंगे, है ना। तो इसको कैसे हम कंप्लीट करेंगे देखिए। देखिए सबसे पहली बात अगर हम देखेंगे तो लोकसभा हो गया और ये राज्यसभा हो गया, ठीक है। टेन्योर के बारे में बात करते हैं, five years but it can be dissolve before the expiry of its term, ठीक है। वैसे तो क्या होता है कि लोकसभा का जो टाइम होता है वो पांच साल के लिए होता है, लेकिन अगर मान लीजिए कि यहां पर उससे पहले अगर मेजोरिटी चली गई है ना, तो लोकसभा जो है वो यहां पर आपको एक्सपायर होती हुई दिखाई देगी या भंग होती हुई दिखाई देगी। राज्यसभा जो है वो परमानेंट हाउस होता है, a member stays for six years, ठीक है। लेकिन मेंबर का जो यहाँ पर टेन्योर होता है वो कितने साल का होता है, वो छह साल का होता है, है ना। छह साल के बाद अगर आप दोबारा इलेक्ट होकर आ जाओगे राज्यसभा में तो कंटिन्यू कर सकते हो, अदरवाइज यहाँ पर क्या है कि छह साल तक ही रहोगे। लेकिन राज्यसभा में क्या होता है कि मेंबर्स खाली नहीं होते, है ना। उसमें क्या होता है कि मेंबर्स जो है वो आपको हमेशा प्रेजेंट देखने को मिलेंगे, है ना, क्योंकि वन थर्ड जो मेंबर्स होते हैं वो हर दो साल में रिटायर होते हैं, तो वन थर्ड रिटायर हो रहे हैं तो टू थर्ड तो हमेशा प्रेजेंट रहेंगे ना। तो इस तरीके से ये चीज आपको समझनी है।
मेंबर्स आर डायरेक्टली इलेक्टेड, मतलब जनता के द्वारा जो है वो यहाँ पर क्या होता है कि इनका इलेक्शन आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। फिर उसके बाद मेंबर्स आर इनडायरेक्टली इलेक्टेड, क्या होता है कि राज्यसभा के जो मेंबर्स होते हैं ना वो स्टेट से आते हैं। अब स्टेट में अगर आप देखोगे तो वहां पर आपको एमएलएज देखने को मिलेंगे। तो एमएलएज यहाँ पर क्या करते हैं कि इनको इलेक्ट करते हैं। तो हम लोग जनता तो ज्यादा जा, जाकर वोट नहीं डाल रही है, इसमें क्या हो रहा है कि जनता के द्वारा जो इलेक्टेड यहाँ पर एमएलएज हैं उनके द्वारा वोट डालकर इनको यहाँ पर इलेक्ट किया जा रहा है। इसलिए मैं यहाँ पर बोल रहा हूं कि मेंबर्स आर इनडायरेक्टली इलेक्टेड। अब पावर्स के बारे में बात हो रही है, ठीक है। Money bill, money bill can originate only in the Lok Sabha, है ना। जो लोकसभा होती है मनी बिल वहीं पर जो है वो आपको ओरिजिनेट होता हुआ दिखाई देगा। Money bill can not originate in the Rajya Sabha, ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखना है। और उसके बाद एक बात ये भी पता होना चाहिए कि मनी बिल जब राज्यसभा में यहां पर भेजेगा तो राज्यसभा उसको टोटल कितने दिन के लिए रख सकता है, केवल चौदह दिनों के लिए रख सकता है, ठीक है। पहले भी मैं क्वेश्चन ये वाला आपके साथ डिस्कस कर चुका हूं, है ना, इस पॉइंट को आपको ध्यान रखना है। Change in the money bill, it has the power to bring changes in the money bill, है ना। मतलब अगर मनी बिल में कोई परिवर्तन करना है तो लोकसभा जो है उसमें परिवर्तन कर सकती है। It has no power to bring and change in the money bill, it can provide suggestion और can delay the bill by 14 days, ठीक है। अब इन्होंने कोई अगर मान लीजिए कि सजेशन यहाँ पर दिया है तो वो लोकसभा मान भी सकती है, नहीं भी मान सकती है। पूरी की पूरी जो पावर है वो किसके पास है, वो लोकसभा के पास आपको देखने को मिलेगी। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स जो होते हैं ये यहाँ पर क्या होते हैं कि लोकसभा के द्वारा यहाँ पर कंट्रोल किए जाते हैं, या आप इसके लिए एक टर्म और यूज कर सकते हैं कि जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं वो यहाँ पर लोकसभा के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। लोकसभा के लिए रिस्पॉन्सिबल भाई साहब क्यों होंगे, क्योंकि यहाँ पर इलेक्टेड जो लोग आ रहे हैं वो कहाँ पर आ रहे हैं, वो लोकसभा में आ रहे हैं, है ना। तो जनता की जो जवाबदारी यहाँ पर होगी वो किससे लेंगे, वो वो लोकसभा से यहाँ पर लेंगे। तो इस पॉइंट को आपको समझना है। फिर उसके बाद बोला जा रहा है कि the Rajya Sabha has no power to control the council of minister, ठीक है। तो राज्यसभा के पास जो है वो कोई भी यहां पर पावर आपको देखने को नहीं मिलेगी, है ना। वो यहां पर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को जो है वो यहां पर कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, अभी एक पॉइंट और मैं आपको बता देता हूं, जैसे पावर्स में अगर आप देखोगे ना तो नो कॉन्फिडेंस मोशन, ठीक है। नो कॉन्फिडेंस मोशन का मतलब क्या होता है, नो कॉन्फिडेंस मतलब कि जो रूलिंग गवर्नमेंट है, है ना, उसके पास मेजॉरिटी है या नहीं है, है ना, इस बात का पता लगाना। तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं नो कॉन्फिडेंस मोशन। तो नो कॉन्फिडेंस मोशन जो है वो केवल लोकसभा में इंट्रोड्यूस होती है, राज्यसभा में इंट्रोड्यूस नहीं होती है, है ना, क्योंकि मेजॉरिटी की जब भी हम बात करेंगे वो लोकसभा के केस में ही आपको देखने को मिलेगा। वहीं पर आपको मेजॉरिटी अपनी प्रूव करनी है, या आप नहीं प्रूव कर पाओगे तो फिर क्या होगा कि council of minister headed by prime minister, उनको यहाँ पर रेजिग्नेशन जो है वो अपना देना पड़ेगा। तो चार पॉइंट हो गए, तो इन्हीं के बेसिस पे जो है वो आप यहाँ पर आंसर लिख सकते हैं, ठीक है। तो जो भी आंसर यहाँ पर पूछा जाएगा आपसे उन क्वेश्चंस के माध्यम से, तो डिफरेंशिएट भी मैंने आपको कर दिया है और साथ ही साथ मैंने ये भी बता दिया है कि चीजों को आप किस तरीके से यहाँ पर आंसर की फॉर्म में जो है वो लिख सकते हो, ठीक है। तो समझ में आ गया सबको? चलिए भाई, बहुत बढ़िया बात है। अगला क्वेश्चन देखिए दिया हुआ है, why do the political executive have more power than the permanent executive, है ना। मतलब यहां पर क्या होता है कि जो पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव है, जैसे प्राइम मिनिस्टर हो गए, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हो गए, कैबिनेट हो गया है ना, राष्ट्रपति हो गए, उनके पास ज्यादा पावर होती है परमानेंट एग्जीक्यूटिव, मतलब जो सिविल सर्वेंट होते हैं जिन्होंने आईएएस का एग्जामिनेशन क्वालिफाई किया है, आईपीएस का एग्जामिनेशन क्वालिफाई किया है, दोनों एक ही एग्जामिनेशन है, उसमें क्या होता है कि आपको चॉइस भरनी होती है, तो उनके पास कम यहाँ पर पावर होती है, है ना। लेकिन जो पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव होते हैं उनके पास ज़्यादा पावर होती है। अब कई लोगों को ये भी लगता है कि सर परमानेंट एग्जीक्यूटिव जो है वो तो ज़्यादा पढ़े लिखे होते हैं, है ना, उनको ज़्यादा हमें पावर देनी चाहिए, तो ऐसा क्यों नहीं है? So in a democracy the will of the people is supreme, है ना। मतलब यहाँ पर क्या है कि जो जनता है, क्योंकि हम डेमोक्रेसी में रह रहे हैं और डेमोक्रेसी में क्या होता है कि जनता जो है वो सर्वोपरि है, मतलब सर्वोपरि का मतलब होता है सबसे ऊपर। तो will of the people is supreme and the political executive is elected by the people. मतलब जनता ने यहाँ पर क्या किया कि पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव को जो है वो यहाँ पर इलेक्ट किया है। परमानेंट जो एग्जीक्यूटिव है उनको जनता ने यहाँ पर इलेक्ट नहीं किया, इस बात को आपको समझना है। All the political executives are answerable to the people, the people can change them if they don't work according to wishes of the people. ठीक है, मतलब यहाँ पर क्या होता है कि जितने भी पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव आपको देखने को मिलेंगे वो किसको आंसरेबल है, वो यहाँ पर लोगों को आंसरेबल है, है ना। लोग उनसे क्वेश्चन पूछेंगे तो उनको आंसर देना पड़ेगा। परमानेंट एग्जीक्यूटिव के केस में ऐसा नहीं होता है, ठीक है। और अगर मान लीजिए कि पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव सही तरीके से काम नहीं करेंगे तो अगले इलेक्शन में जो है वो जनता यहाँ पर चेंज कर देगी, परमानेंट एग्जीक्यूटिव चेंज नहीं होने वाले, है ना। उनका जब तक टेन्योर यहाँ पर रहेगा तब तक वो अपनी सर्विसेज आपको देखते हुए दिखाई देंगे। The non political executives are the expert in their field but political executive have to see the welfare of all. ठीक है, मतलब वो अपनी फील्ड में जो है वो यहाँ पर अच्छे हो सकते हैं, लेकिन जो पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव होते हैं उनको क्या होता है कि सब लोगों का भला यहाँ पर देखना होता है, जिससे ज्यादा से ज्यादा जो मासेस हैं उनको हम यहाँ पर कवर कर सकें, उनको अपलिफ्ट यहाँ पर कर सकें। The expert can tell the route but the political executive have a larger view so they decide the destination. ठीक है, मतलब उनकी हेल्प यहाँ पर ली जा सकती है कि कैसे इस काम को किया जा सकता है, लेकिन यहाँ पर डेस्टिनेशन जो डिसाइड करने का काम है ये किसके पास है ये आप देखेंगे तो ये आपको जो पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव होते हैं उनको ही देखने को मिलेगा, है ना। तो जनता के पास जब अधिकार है तो जनता के द्वारा जो इलेक्टेड यहाँ पर रिप्रेजेंटेटिव्स हैं या पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव हैं उनके पास ज्यादा पावरफुल होगी। और यही रीजन यहाँ पर आपको लिखना है कि भाई इसी वजह से क्या होता है कि जो पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव होते हैं उनके पास आपको ज्यादा पावर देखने को मिलेगी as compare to permanent executive. ठीक है, तो इस पॉइंट को आपको यहां पर ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Explain the term public interest litigation, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, जिसको बोलते हैं पीआईएल। अच्छा, वन मार्क में ना इसका फुल फॉर्म भी आपसे पूछा जा सकता है, है ना, कि पीआईएल का फुल फॉर्म बताइए। तो ये हाई ऑर्डर थिंकिंग स्किल का क्वेश्चन है, क्योंकि मुझे लगता है कि इस क्वेश्चन को जब आप यहां पर अटेम्प्ट करोगे तो आपको पता होना चाहिए कि भाई किस तरीके से यहां पर काम होगा। ठीक है, अब यहां पर क्या होता है कि पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन जो है उसको आप समझिए कि इसमें करना क्या है। When anyone approaches the court in case, ठीक है, of public interest, in case public interest, ठीक है, सही है। When anyone approaches the court in case public interest is Adversely affected by the action of the government, it is called the public interest litigation. ठीक है, अब इसमें समझो इस बात को क्या है कि जैसे मान लीजिए कि कभी भी यहाँ पर कोई भी इंसान है ना, अब जैसे अकेले अगर मैं यहाँ पर जाऊंगा तो वो मेरा पर्सनल इंडिविजुअल चीज होगी, उसको हम पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन नहीं बोलेंगे। पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन का मतलब ये है कि हमारा जो सेक्शन है जिसमें बहुत सारे लोग आपको देखने को मिल रहे हैं, उनमें से ज्यादातर लोगों के ऊपर क्या होना चाहिए, इस चीज का जो है वो अफेक्ट यहाँ पर पड़ना चाहिए। ठीक है, इस पॉइंट को आपको समझना है कि ज्यादातर जो यहाँ पर लोग होंगे उनके ऊपर इस चीज का असर पड़ना चाहिए। तो when anyone approaches the court in case public interest is adversely affected by the action of the government, it is called public interest litigation. कि सरकार ने कोई एक्शन यहां पर लिया है, कोई कानून बनाया है जिसकी वजह से जो यहां पर लोग हैं उनके ऊपर इसका एडवर्स इंपैक्ट आपको पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है, मतलब नेगेटिव इंपैक्ट यहां पर पड़ रहा है। तो यहां पर क्या किया कि उन्होंने जाकर पीआईएल जो है वो फाइल कर दी, मतलब केस कर दिया, है ना। बहुत ही लेमन शब्द में अगर हम देखेंगे तो इसको हम बोल सकते हैं कि केस फाइल कर दिया, तो उसको हम पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन जो है वो यहां पर कहते हैं। The court intervene to prevent the misuse of government power in making decision. ठीक है, आप यहां पर क्या है कि जब पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन यहां पर आती है, पीआईएल फाइल करी जाती है, तो क्या होता है कि आप ये समझ सकते हैं कि जो कोर्ट होगा ना वो उसके बारे में स्टडी करेगा, है ना, कि कौन सी चीज सही है, कौन सी चीज गलत है, क्या गवर्नमेंट ने अपनी पावर का गलत तरीके से प्रयोग किया है या नहीं किया है, इन सब चीजों को देखेगा और कोर्ट जो है वो यहाँ पर सरकार को कंट्रोल करेगा डिसीजन लेने में, है ना। क्यों? क्योंकि आप यहाँ पर क्या है कि कुछ वैल्यूज हैं जिनको क्रॉस आप नहीं कर सकते हो, है ना। अगर कोई जो कॉन्स्टिट्यूशन में चीजें लिखी गई हैं उसके अगेंस्ट में अगर आपने कोई चीज बना दी है तो वो चीजें यहाँ पर नहीं हो सकती हैं। They check malpractices on the part of public officials. ठीक है, जो भी पब्लिक ऑफिशियल्स हैं उन्होंने कोई गलत काम यहाँ पर किया क्या, that is the reason why all the political institution in the country, ठीक है, the in the country the judiciary enjoy judiciary high confidence of the people. ठीक है, मतलब यहां पर क्या है कि अगर आप देखेंगे तो जितने भी पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस आपको देखने को मिलेंगे तो उसमें अगर आप देखोगे तो जो जुडिशरी यहां पर है, यहां पर कॉमा लगा सकते हैं हम, ठीक है, the judiciary enjoys highest confidence, ठीक है, ऑफ द पीपल, या हाईएस्ट कॉन्फिडेंस या हाई कॉन्फिडेंस दोनों लिख सकते हैं। High confidence of the people की लोगों को क्या होता है कि आप ये समझ सकते हैं कि कॉन्फिडेंस जो यहाँ पर होता है कि भाई कोर्ट में केस यहाँ पर अगर गया है तो हम यहाँ पर क्या करेंगे कि हमको यहाँ पर जो है वो न्याय मिलता हुआ दिखाई देगा। ठीक है, एक तो ये चीज लिख सकते हो। बाकी देखिए एक एडिशनल इंफॉर्मेशन मैं आपको बता रहा हूं कि पब्लिक इंटर जो इंटरेस्ट लिटिगेशन है, जब यहां पर ये इंट्रोड्यूस किया गया उस टाइम पीरियड पर भारत के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन थे, ठीक है, तो ये याद रखना कि पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन जब भारत में इंट्रोड्यूस किया गया तो भारत के जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे वो यहां पर थे, उनका नाम था जस्टिस भगवती। ठीक है, जस्टिस भगवती। तो अगर आप चाहो ना तो ये पॉइंट भी जो है वो यहां पर मेंशन कर सकते हैं। ठीक है, पीएन भगवती या भगवती जी जो है वो हमारे यहाँ पर भारत के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे जब पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन जो है वो सिस्टम हमारे देश में यहाँ पर स्टार्ट किया गया। ठीक है, तो इस पॉइंट को भी ऐड करके थोड़ा वैल्यू एडिशन जो है वो आप अपने आंसर्स में कर सकते हो। चलिए आगे बढ़ते हैं।
Describe the functions of the government briefly, है ना, गवर्नमेंट के जो फंक्शंस यहाँ पर होते हैं वो कैसे होते हैं वो आपको बताना है, ठीक है। सो, अब यहाँ पर क्या होता है कि एडमिनिस्ट्रेशन की जब भी हम यहाँ पर बात करते हैं तो उसमें अलग-अलग तरीके की गवर्नमेंटल एक्टिविटीज आपको देखने को मिलेगी, है ना। जैसे for example government is responsible for ensuring the security of the citizen, ठीक है, लोगों जो हमारे देश में नागरिक हैं उनकी सुरक्षा की जिम्मेदारी जो है वो सरकार की है। और providing facilities for education and health to all, है ना, एजुकेशन की फैसिलिटी, हेल्थ की फैसिलिटी जो यहाँ पर होती है उसको प्रोवाइड करने का जो काम होता है वो यहाँ पर कौन करता है, सरकार करती है। टैक्सेस को कलेक्ट करना और उसको यहाँ पर क्या होता है कि spend money thus raised on army, police and development programme, ठीक है। तो जो टैक्स वगैरह कलेक्ट होते हैं जैसे इनकम टैक्स, कॉर्पोरेट टैक्स, है ना, और जीएसटी, तो ये सब चीजों का जब कलेक्शन यहाँ पर किया जाता है तो इससे क्या होता है कि रेवेन्यू जनरेट होता है सरकार का, और उस पैसे को यहाँ पर आर्मी में, पुलिस में, डेवलपमेंट प्रोग्राम्स वगैरह में जो है वो यहाँ पर खर्च करते हैं। It formulate several welfare scheme and elements them, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि इसमें आप ये लिख सकते हैं कि several welfare schemes and elements, ठीक है, इन्वॉल्व इन देम या देम करके आप जो है वो सेंटेंस यहाँ पर कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। Several welfare schemes and elements involve in them, ठीक है। तो ये सब चीजें जो है वो यहाँ पर आप कंप्लीट कर देना, ठीक है। इसमें मैं लिख देता हूं कि, uh, several schemes and elements involve, ठीक है, इन देम, ठीक है। तो ये चीज जो है वो आप यहाँ पर ऐड करके इस तरीके से लिख सकते हो, ठीक है। Some person have to take decision on how to go about these activities. अब कुछ लोगों को डिसीजन लेना पड़ेगा कि कुछ चीजें जो फॉर्मुलेट यहाँ पर करी गई हैं उनको करना कैसे है, इंप्लीमेंटेशन उसका कैसे होगा। Some have to implement these decision. If dispute arise on these decision और in their implementation there should be someone to determine what is the right and what is wrong, ठीक है, जिसमें जुडिशरी की बात हो रही है। ऊपर हमने यहाँ पर बात कर ली है हमारी जो लेजिस्लेटिव ब्रांच है उसकी, उसके बाद हमने एग्जीक्यूटिव की ब्रांच कर ली, ब्रांच की बात कर ली, उसके बाद जुडिशरी भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। अब यहाँ पर बोला जा रहा है कि it is important that everyone should know who is responsible for doing what, है ना, सबको ये पता होना चाहिए कि भाई किसका क्या काम है। It is also important that these activities are not influenced too much by the personal like and dislikes of the someone, ठीक है, who happens love doing that, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि जैसे यहाँ पर क्या होता है कि जैसे पर्सनल इंटरेस्ट वगैरह यहाँ पर कुछ होते हैं ना, वो सब चीजें यहाँ पर क्या है कि नहीं होनी चाहिए, उनके हटकर हमको यहाँ पर डिसीजन लेना है ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को हम यहाँ पर बेनिफिट प्रोवाइड करें। So to attend all these take several arrangements are made in made in the made in अरहम डेमोक्रेसीज, ठीक है, such arrangements are called institutions, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है कि जितने भी अलग-अलग तरीके के यहाँ पर इंस्टीट्यूशंस वगैरह आपको देखने को मिलते हैं, वहां पर क्या होता है कि वहां पर इस तरीके का अरेंजमेंट करते हैं जिसको हम यहाँ पर इंस्टीट्यूशन कहते हैं, ठीक है।
A democracy works through political institution. It work well when these institutions do what people expect to them, do it efficiently and are answerable to the people. ठीक है, तो जब सही तरीके से काम होगा और जनता जिस तरीके की चीज़ों की रिक्वायरमेंट यहाँ पर कर रही है उन चीज़ों के बारे में अगर आप ध्यान रखोगे तो उससे क्या होगा कि उससे आप कह सकते हैं कि जो चीज़ें होंगी वो सही तरीके से आपको होती हुई दिखाई देंगी। और आप यहाँ पर ये भी कह सकते हैं कि इसमें जो भी पॉइंट यहाँ पर मैंने आपके साथ डिस्कस किए हैं ये पूरा का पूरा एक पैटर्न होता है जिससे जो गवर्नमेंट होती है वो यहाँ पर काम करती हुई आपको देखने को मिलती है। तो ये पॉइंट आपको यहाँ पर समझना जरूरी है। अब आप में से कई लोगों को लग रहा होगा कि सर इसमें दो टर्म है, है ना, एक तो ये है, जैसे आपने वो देखा होगा ना एक लॉब शॉट होता है, शॉट कैसे मारते हैं कि ऐसा शॉट मारो कि ऑपोजिशन के पीछे जाके चली जाए चीजें, है ना। तो पॉलिसीज को ऐसे यहाँ पर प्रेजेंट करना ताकि उससे लोगों को बेनिफिट यहाँ पर ना हो, है ना। बस वो क्या करेगी, लग रहा है कि बस पॉलिसीज यहाँ पर चल रही है, बाकी कुछ चीजें नहीं है, तो इसके लिए ये टर्म यूज किया गया है। और यहाँ पर एक यहाँ पर ये टर्म यूज करा है कि आर्नहेम डेमोक्रेसी, तो आर्नहेम जो है ना ये एक नीदरलैंड में सिटी है, है ना। तो उसमें क्या है कि उसी तरीके के अरेंजमेंट वगैरह जो है वो यहाँ पर किए गए हैं। तो एक जनरल टर्म जो है वो हमने सभी जो डेमोक्रेसीज होती है उनके लिए यहाँ पर यूज किया है, ठीक है। तो इसका मीनिंग सिंपल सा ये यहाँ पर होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपको यहाँ पर क्या करना है कि discuss some of the major functions of the parliament in a democracy, है ना, कि पार्लियामेंट के फंक्शंस यहाँ पर क्या होते हैं ये आपको बताना है। तो पार्लियामेंट क्या करेगी, कानून बनाएगी। So legislature exist in every democracy, it exercise a political authority on behalf of the people in many ways, ठीक है। मतलब आप ये कह सकते हैं कि जितने भी यहाँ पर आपको लेजिस्लेचर होता है, मतलब जो कानून बनाने वाली चीजें होती हैं वो सभी डेमोक्रेसी में होती हैं और लोगों के बिहाफ में इनके कई सारे काम यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। The parliament is the final authority for making the laws in the any country. Parliament जो है वो हर कंट्री में यहाँ पर कानून बनाती है। This task of law making और legislation is so crucial that these assemblies are called legislature, ठीक है। तो इसलिए क्या होता है, क्योंकि ये लेजिस्लेशन करती हैं, कानून यहाँ पर बनाती हैं और इसी वजह से इनको लेजिस्लेचर भी यहाँ पर कहा जाता है। Parliament all over the world can make new laws, change the existing laws और abolish the existing laws and make new ones in their place. In most countries the parliament can also amend the constitution in some situation, ठीक है। तो इसमें यहाँ पर क्या बात हो रही है, कई सारी बातें कर दी भाई, है ना। तो इसमें अगर आप देखोगे तो इसमें कई सारी चीजों में अगर आप देखेंगे तो इसमें क्या है कि नए कानून बनाना, पुरानों को हटाना, पुरानों को रिप्लेस करना, ठीक है। कई बार तो क्या होता है कि कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट भी किया जाता है, तो उसकी एक प्रोसेस होती है, आगे की क्लासेस में आप पढ़ोगे। लेकिन ये सब चीजें जो है वो कौन कर रहा है भाई, ये सब चीजें जो है वो यहाँ पर की जा रही है पार्लियामेंट के द्वारा, ठीक है। जो भी यहाँ पर पार्लियामेंट काम करेगी उनके द्वारा ये काम आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो एक ये इंपॉर्टेंट फंक्शन हो गया इनका। दूसरी बात, the parliaments all over the world can criticise and exercise some control over those who run the government, ठीक है। मतलब यहाँ पर क्या है कि ऑपोजिशन भी आपको देखने को मिलता है, है ना। केवल रूलिंग पार्टी के मेंबर तो होते नहीं है, वहां पर ऑपोजिशन भी होगा। तो अगर वो कोई गलत काम यहाँ पर कर रहे हैं तो ऑपोजिशन की रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पर होती है कि उसको अपोज करें, है ना, क्रिटिसाइज करें। In some countries like India this control is direct and full, those who run the government can do so only as long as the parliament want them to, है ना। जब तक उनके पास मेजोरिटी होगी, जब तक बिल पास होगा, तब तक वो जो भी यहाँ पर पॉलिसीज लेकर आना चाहते हैं वो ला सकते हैं, अदरवाइज नहीं ला सकते हैं, ठीक है।
Parliament control public finances. In most countries any money raised from the people can be spent only when the parliament sanction it. ठीक है, तो जैसे वहां पर एक फंड होते हैं, जैसे जिसको हम कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया बोलते हैं, तो एक फंड का नाम है। तो जो भी पैसा जनता के द्वारा इकट्ठा किया जाएगा या जनता से लिया जाता है उसको कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में हम डालते हैं और उसमें से मनी कब सैंक्शन होगी, जब यहाँ पर पार्लियामेंट अप्रूव करेगी, है ना। पार्लियामेंट के जो मेंबर्स हैं जब उसको अप्रूव करते हैं तब मनी यहाँ पर सैंक्शन होती हुई दिखाई देगी। Parliaments are the highest form of discussion and debate about public issues and national policy in any country, है ना। जनता से रिलेटेड कोई भी इशू यहाँ पर निकल कर आ रहा है, या फिर आप ये कह सकते हैं कि कोई नई पॉलिसी हमको यहाँ पर बनानी है, तो उन सब चीजों का जो डिस्कशन होगा वो कहाँ पर होगा, वो पार्लियामेंट में आपको देखने को मिलेगा। Parliament can seek information about any matter related to the government, ठीक है। मतलब अगर मान लीजिए कि गवर्नमेंट से रिलेटेड यहाँ पर कोई भी मैटर है तो पार्लियामेंट जो है वो यहाँ पर बता सकता है कि भाई इस चीज की डिटेल आप हमें यहाँ पर प्रोवाइड करिए, हमें इसके ऊपर जो है वो डिस्कशन यहाँ पर करना है। तो पार्लियामेंट में क्या है कि बहुत सारी चीजें हैं जो आपको देखने को मिलेंगी और काफी सारे अलग अलग तरीके के पॉइंट्स का जो बेनिफिट है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। So parliament chooses the real chief executive called also the prime minister and it can also force him to resign if he loses its confidence. ठीक है, तो पार्लियामेंट के पास ही अधिकार है कि वो प्राइम मिनिस्टर जो भी रूलिंग पार्टी के लीडर होंगे उनको अपॉइंट कर सकती है, है ना। और दूसरी बात यहाँ पर यह है कि वो तब तक ऑफिस में रहेंगे जब तक उनके पास मेजोरिटी होगी, मेजोरिटी नहीं होगी तो उनको यहाँ पर क्या है कि रेजिग्नेशन जो है वो अपना देना पड़ेगा। It is because of the these function and power that the parliament is described as a supreme. और इसी वजह से क्या है कि हम पार्लियामेंट को यहाँ पर क्या कहते हैं, सुप्रीम कहते हैं। क्यों? क्योंकि मैंने आपको पांच पॉइंट जो है वो यहाँ पर बता दिए हैं और इन पांच पॉइंट के बेसिस पे जो है वो ये चीजें निकलकर सामने आ रही हैं। ठीक है, तो इस पॉइंट को ऐसे करके आपको डिस्कस करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। In what respect does the Lok Sabha appear more powerful than the Rajya Sabha? ठीक है, तो ऑलरेडी इस क्वेश्चन को मैं डिस्कस कर चुका हूं आपके साथ, है ना, कि हम क्या करेंगे, मनी बिल जो है वो लोकसभा में इंट्रोड्यूस होता है, नो कॉन्फिडेंस मोशन लोकसभा में यहाँ पर होगी, है ना। उसके बाद जो भी मनी बिल में कोई करेक्शन वगैरह है तो लोकसभा कर भी सकती है, नहीं भी कर सकती। जो प्राइम मिनिस्टर हैं, कैबिनेट मिनिस्टर्स हैं, they are responsible towards Lok Sabha not Rajya Sabha. तो ये सब चीजें आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, है ना। अच्छा, अभी यहाँ पर बोला जा रहा है कि any ordinary law needs to be pass by both the houses. ठीक है, तो दोनों हाउसेस से पास करना है, but if there is a difference between the two houses the final decision is taken by a joint session. ठीक है, कि लोकसभा राज्यसभा दोनों के मेंबर्स यहाँ पर आ जाएंगे। और अब हमको एक बात ये भी पता है कि भाई राज्यसभा में जो मेंबर्स हैं, ठीक है, उनका नंबर कितना है, उनका नंबर है 245, है ना, और लोकसभा में कितना है, 543। तो आप ये देख सकते हैं कि लोकसभा में ज्यादा मेंबर्स हैं तो ज्वाइंट सिटिंग में जो बेनिफिट होगा वो किसको होगा, लोकसभा को होगा। तो इसी वजह से आप ये कह सकते हो कि लोकसभा के पास जो है वो आपको ज्यादा पावर यहाँ पर देखने को मिलती है। ठीक है, बाकी हमने तीन चार पॉइंट जो डिफरेंस मैंने आपको बताया था वो भी डिस्कस किया था, तो वो चीज भी आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं।
वही सब चीजें लिखी हुई है। Lok Sabha exercise more power in financial matter, चौदह दिन वाला जो पॉइंट है, है ना, the Lok Sabha control the government, the government continue in power only जो यहाँ पर सपोर्ट रहेगा, अदरवाइज नो कॉन्फिडेंस मोशन आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। और ये चीज जो है वो राज्यसभा यहाँ पर नहीं कर सकती है। अगला क्वेश्चन देखिए, write any three constraint on the power of the prime minister of a coalition government, ठीक है। अगर मान लीजिए कि साझे की सरकार बनी है, है ना, किसी एक सिंगल पार्टी के पास जो है वो मेजोरिटी यहाँ पर नहीं थी, तो दो पार्टीज ने मिलकर जो है वो यहाँ पर सरकार बनाई है, ठीक है। तो उसका जो प्राइम मिनिस्टर होगा वो क्या होगा, वो कोलिशन गवर्नमेंट का जो है वो प्राइम मिनिस्टर आपको देखने को मिलेगा। तो अब यहाँ पर क्या होता है कि जब कोलिशन गवर्नमेंट यहाँ पर बनती है ना, तो आप ये कह सकते हैं कि कुछ रिस्ट्रिक्शंस जो है वो आपको देखने को मिलेंगी। तो वो रिस्ट्रिक्शंस यहाँ पर क्या है कि he can not take decision as he like, ठीक है, ही और शी दोनों लिख सकते हैं हम, he can not take decision as he likes, ठीक है। मतलब इसमें क्या होगा कि जो कोलिशन गवर्नमेंट है जिसने आपकी सत्ता बनवाने में जो है सपोर्ट किया है, आपकी सरकार बनाने में सपोर्ट किया है, अगर वो अपना सपोर्ट यहाँ पर ले लेंगे तो आपके पास मेजोरिटी नहीं रहेगी, है ना, आप प्राइम मिनिस्टर वैसे भी नहीं बन पाओगे। तो अब क्या है कि उनका प्रेशर है, तो आप जो भी डिसीजन यहाँ पर लेना चाहते हो अपने हिसाब से नहीं ले सकते हो, अदरवाइज लोग आपसे अपना सपोर्ट ले लेंगे और आपकी सरकार जो है वो यहाँ पर गिर जाएगी। He has to accommodate different groups and factions in his party as well as the coalition partners, ठीक है। मतलब जो अलग-अलग तरीके के लोग हैं, है ना, दूसरी पार्टी के लोग हैं, उनको भी मिनिस्टर वगैरह बनाना पड़ेगा, है ना। कुछ तो यहाँ पर जो है वो एग्रीमेंट हुआ होगा ना दोनों पार्टीज के बीच में कि भाई हम आपको तभी सपोर्ट करेंगे जब आप हमारे इतने मिनिस्टर बनाओगे, तो उन लोगों को भी यहाँ पर करना पड़ेगा, है ना। वो मन करे चाहे ना करे लेकिन करना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि उन्होंने आपको सपोर्ट किया हुआ है। He also has to head the views and positions of the coalition partner and other parties on whose support, ठीक है, the survival of the government depends, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि जिस पार्टी ने उनको यहाँ पर सपोर्ट किया है तो जो अलग-अलग मैटर्स होते हैं, है ना, या आप ऐसा कह सकते हैं कि अगर उस पॉलिटिकल पार्टी का जिसने आपको सपोर्ट किया हुआ है उसका स्टैंड अगर अलग है और आप अगर दूसरी तरीके का स्टैंड यहाँ पर लिखेंगे तो, तो भी यहाँ पर टक्कर होगी, है ना, और टक्कर होगी तो क्या होगा कि वो सपोर्ट हटा लेंगे और सरकार गिर जाएगी। ऐसा हमारे देश में जो है वो कई बार यहाँ पर हुआ है, ठीक है। तो इसलिए क्या होता है कि जो कोलिशन गवर्नमेंट होती है उसके जो प्राइम मिनिस्टर होते हैं उनके पास कुछ आप ये कह सकते हैं कि रिस्ट्रिक्शंस यहाँ पर होती है कि वो अपना काम बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पर कंप्लीट नहीं कर पाते हैं, ठीक है। चलिए अगली बात करते हैं। अच्छा, कमेंट सेक्शन में आप मुझे ये बताइएगा कि अभी के टाइम पीरियड पर हमारे देश में जो गवर्नमेंट है क्या वो सिंगल पार्टी वाली है या कोलिशन गवर्नमेंट है, ठीक है। इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, हाई ऑर्डर थिंकिंग स्किल का क्वेश्चन है। Prime minister is the head of the government, justify the statement, ठीक है, कि भाई प्राइम मिनिस्टर जो है वो हेड ऑफ द गवर्नमेंट होते हैं, इस स्टेटमेंट को जो है वो आपको जस्टिफाई यहाँ पर करना है। अब वो पता तो है कि हेड ऑफ द गवर्नमेंट होते हैं, लेकिन जब आपको जस्टिफिकेशन यहाँ पर लिखना होगा तो कैसे करोगे? सो, यहाँ पर बोला जा रहा है कि इसके लिए कुछ अलग-अलग वेज यहाँ पर है, जैसे he leads the majority party in the parliament, जो भी पार्लियामेंट की मेजॉरिटी पार्टी होती है जिसने सबसे ज्यादा सीट जीती होती है, उसके जो हेड होते हैं वो कौन होते हैं? प्राइम मिनिस्टर होते हैं। He summons and preside over the meetings of cabinet, ठीक है। सम्मन्स मतलब यहाँ पर क्या है कि उनको बोलना कि भाई मीटिंग है, सब लोग आ जाइए, है ना। तो सम्मन जारी करना और साथ ही साथ यहाँ पर उसको प्रिसाइड करना, मतलब उसकी जो चेयरमैनशिप होगी, प्रेसिडेंटशिप होगी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की या कैबिनेट की, उसकी जो मीटिंग होगी उसकी अध्यक्षता कौन करते हैं? प्राइम मिनिस्टर करते हैं। All the decision by his cabinet are taken under his leadership, consent and authority, है ना। मतलब यहाँ पर क्या होता है कि कैबिनेट कोई भी डिसीजन अगर यहाँ पर लेगा तो उसमें जो अथॉरिटी यहाँ पर होगी, कंसेंट होगा, लीडरशिप होगी, वो किसकी होगी? वो यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर की आपको देखने को मिलेगी, है ना। क्यों? क्योंकि वो अध्यक्ष है कैबिनेट के और उनके द्वारा जो डिसीजन यहाँ पर लिया जाएगा कैबिनेट के द्वारा, उसको अप्रूव कौन करेंगे? प्राइम मिनिस्टर अप्रूव करेंगे। He act as an adviser to the president over the appointment of his minister, जजेस of Supreme Court and High Court, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है कि मिनिस्टर्स को अपॉइंट करना है, सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के जो जजेस वगैरह होते हैं उनके अपॉइंटमेंट के लिए जो प्रेसिडेंट को यहाँ पर सलाह दी जाती है, है ना। तो आप ये कह सकते हैं कि वो सलाह जो है वो कौन देते हैं? वो कैबिनेट के द्वारा दी जाती है, जिसके हेड यहाँ पर आपको प्राइम मिनिस्टर देखने को मिलेंगे। He is free to choose his ministers and can change their portfolios, ठीक है। तो अगर मान लीजिए कि किसी मिनिस्टर को यहाँ पर चेंज करना है, ठीक है, या आप ये कह सकते हैं कि जो पोर्टफोलियोज वगैरह होते हैं वो यहाँ पर बदलने हैं, तो ये सब काम कौन करेंगे? प्राइम मिनिस्टर यहाँ पर कह सकते हैं। तो आप ये देख सकते हो कि प्राइम मिनिस्टर के पास काफी सारी पावर्स हैं जो आपको देखने को मिल रही हैं, और इन्हीं के बेसिस पे हम ये कह सकते हैं कि जो भी रूलिंग गवर्नमेंट यहाँ पर है उसका हेड कौन होता है, वो प्राइम मिनिस्टर आपको देखने को मिलेगा। तो ये पॉइंट्स आप यहाँ पर लिख दोगे तो ये जस्टिफिकेशन जो है वो बहुत अच्छी तरीके से मिल जाएगा और आपको नंबर भी यहाँ पर पूरे मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। What was the reaction of the people to the implementation of Mandal Commission report, ठीक है। तो मंडल कमीशन की जो रिपोर्ट आई थी, है ना, कितने परसेंट रिजर्वेशन देना था? 27% जो यहाँ पर है, ठीक है। Socially and educationally backward classes जो थी उनको 27% रिजर्वेशन जो है वो जॉब्स में यहाँ पर प्रोवाइड करना था। ये यहाँ पर मंडल कमीशन ने अपनी रिपोर्ट 1980 में यहाँ पर बताई थी। तो इसका यहाँ पर रिएक्शन क्या हुआ लोगों के ऊपर? The implementation of the Mandal Commission report led to widespread protest and counter protest, some of which were violent, ठीक है। तो लोगों ने क्या किया कि जो लोग इसको सपोर्ट कर रहे थे वो लोग तो खुश थे, लेकिन जिनको ये लग रहा था कि यार जॉब अपॉर्चुनिटीज हमारी चली गई है ना, पहले यहाँ पर 100 सीटें थी, अब 27 सीटें जो है वो रिजर्व हो गई हैं, अब केवल हमको यहाँ पर 73 सीट्स पर ही काम करना पड़ रहा है, है ना, या उसी पर कॉम्पिटिशन यहाँ पर है। तो ऐसे केस में यहाँ पर क्या होता है कि प्रोटेस्ट वगैरह जो है वो देखने को मिलती है। अब जब एक बार कोई प्रोटेस्ट करेगा तो काउंटर एक प्रोटेस्ट यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। People reacted strongly because this decision affected thousand of job opportunities, ठीक है, जो पॉइंट मैंने आपके साथ डिस्कस किया। Some felt that job reservation were essential to cope up with the inequalities among the people of different caste in India. कई लोगों को ये लगा कि ठीक है रिजर्वेशन की यहाँ पर आवश्यकता है क्योंकि हमारे देश में कई सारे लोग ऐसे हैं जो सामाजिक और शैक्षणिक रूप से जो है वो पीछे हैं, है ना, मतलब सोशली एंड एजुकेशनली बैकवर्ड यहाँ पर है। तो उनको अगर हमको यहाँ पर मेन स्ट्रीम में लेकर आना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें जो है वो यहाँ पर इनइक्वालिटीज जो यहाँ पर है उनको समाप्त करना है, तो उनको रिजर्वेशन देना है। तो दोनों तरीके की माइंडसेट वाले लोग यहाँ पर थे। Others felt that this was unfair as it would deny equality of opportunity to people who did not belong to the backward communities. तो उनको ये लगा कि भाई एक तरफ तो आप इक्वलिटी के बारे में बात करते हो कहाँ पर, कॉन्स्टिट्यूशन में, दूसरी तरफ यहाँ पर क्या कर रहे हो कि जो लोग इस पर्टिकुलर बैकवर्ड कम्युनिटी को बिलोंग नहीं करते हैं उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन यहाँ पर हो रहा है, ठीक है। They would be denied jobs even if they were more qualified. अगर उनके नंबर वगैरह ज़्यादा हैं, ज़्यादा क्वालिफाइड हैं, तो आपने रिजर्वेशन यहाँ पर कर दिया, तो उससे क्या होगा कि जो सोशली और एजुकेशनली बैकवर्ड क्लासेस वाले लोग हैं केवल उन्हीं को आप यहाँ पर सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे, उन्हीं को जॉब प्रोवाइड करेंगे, भले हमारे नंबर है तो क्या हुआ, हम ज़्यादा क्वालिफाइड है तो क्या हुआ, इससे कुछ भी नहीं होने वाला है। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है। तो इसी तरीके से यहाँ पर हुआ, तो इस तरीके से रिएक्शन आपको देखने को मिला। फिर सुप्रीम कोर्ट में केस आया, इंदिरा साहनी वाला केस। इंदिरा साहनी वाले केस में सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर क्या कहा कि 27% जो सरकार यहाँ पर रिजर्वेशन प्रोवाइड कर रही है, है ना, ये ठीक है, लेकिन इसमें आपको एक बात ये ध्यान रखना पड़ेगा कि जो अच्छी तरीके से यहाँ पर काम कर रहे हैं, जिनको रिजर्वेशन की जरूरत नहीं है उनको एक्सक्लूड करिए, और जिनको यहाँ पर जरूरत है किसकी, रिजर्वेशन की, उनको यहाँ पर आप इंक्लूड करिए, ठीक है। तो इसीलिए हमारे देश में अगर आप देखोगे तो आज के टाइम पीरियड पर क्रीमी लेयर वाला कॉन्सेप्ट आपको देखने को मिलेगा, है ना। क्रीमी लेयर का कॉन्सेप्ट यहाँ पर क्या है कि भाई एक अमाउंट यहाँ पर जो है वो फिक्स कर दिया गया है कि अगर आप इतने पैसा यहाँ पर कमाते हो, आपकी सालाना इनकम जो है वो इतनी है, है ना, या इससे ऊपर है, तो आप यहाँ पर क्या है कि क्रीमी लेयर में आते हो, है ना। और जो नॉन क्रीमी लेयर वाले लोग हैं केवल रिजर्वेशन जो है उन्हीं को दिया जाएगा, ठीक है। एक एडिशनल इन्फॉर्मेशन मैं आपको बता रहा हूँ, हमारे देश में जो क्रीमी लेयर का कॉन्सेप्ट था ये 1993 में यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया गया था, ठीक है। तो ये पॉइंट भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। अगर आप चाहो तो अपने शब्दों में इस चीज को भी अपने आंसर में मेंशन कर सकते हैं, और इंदिरा साहनी वाला केस भी आप यहाँ पर याद रखिएगा। Write about some of the activities involved in governing a country. एक कंट्री को गवर्न करने के लिए कौन-कौन से काम, कौन-कौन सी एक्टिविटीज आपको देखने को मिलती है, ठीक है, उनके बारे में आपको जानकारी जो है वो यहाँ पर देना है, ठीक है। तो सिंपल है, governing a country involve various activities. For example the government is responsible for ensuring, ठीक है, सिक्योरिटी, है ना, फिर उसके बाद एजुकेशन प्रोवाइड करना, हेल्थ प्रोवाइड करना, फिर उसके बाद टैक्स कलेक्ट करना, ठीक है, ताकि यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेशन में, डिफेंस वगैरह में, डेवलपमेंट प्रोग्राम्स में जो है इनको यहाँ पर खर्च किया जाए। और जो भी यहाँ पर सेवरल वेलफेयर स्कीम्स वगैरह होती हैं, है ना, जैसे प्रधानमंत्री अलग-अलग तरीके की योजना है, ठीक है, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, प्रधानमंत्री अन्न योजना, ठीक है, फिर मनरेगा वगैरह, इसमें यहाँ पर सरकार पैसे खर्च करती है। और फिर उसके बाद क्या होता है कि कुछ लोग होते हैं जिनको डिसीजन यहाँ पर लेने होते हैं कि भाई जो भी चीज़ें यहाँ पर फाइनल करी गई हैं उनको हम इंप्लीमेंट कैसे करेंगे, ठीक है, तो इंप्लीमेंटेशन वाला काम होता है। और उसके बाद यहाँ पर क्या होता है कि जैसे कई सारे हमारे सिविल सर्वेंट्स वगैरह यहाँ पर होते हैं, है ना, उनके ऊपर इंप्लीमेंटेशन करने की जिम्मेदारी होती है कि उस तरीके का काम जो है वो यहाँ पर कैसे करोगे। तो वही चीज़ें आपको लिखनी है, है ना, ऐसा इसमें कुछ अलग से नहीं करना है, है ना, कि भाई किसी भी कंट्री को गवर्न करने में तीनों जो ऑर्गन्स होते हैं उनका रिस्पॉन्सिबिलिटी है, है ना, लेजिस्लेटिव ऑर्गन, एग्जीक्यूटिव ऑर्गन और जुडिशरी। तो थोड़ा-थोड़ा पॉइंट जो है वो आप यहाँ पर लिखकर एक बहुत अच्छा आंसर यहाँ पर प्रिपेयर कर सकते हो। मैंने आपको एक डेमो भी जो है वो यहाँ पर प्रोवाइड कर दिया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
In which way does the parliament exercise political authority on behalf of the people, है ना, मतलब लोगों के बिहाफ में जो यहाँ पर पार्लियामेंट है वो अपनी पॉलिटिकल जो अथॉरिटी है, है ना, उसको कैसे यहाँ पर एक्सरसाइज करती है ये आपको बताना है। तो यहाँ पर क्या होता है कि पार्लियामेंट नए लॉज बनाती है, एग्जिस्टिंग लॉज को चेंज करती है, है ना, या एग्जिस्टिंग लॉज को एबॉलिश करती है, मतलब समाप्त कर देती है, है ना, या फिर उसकी जगह पर नए बना सकती है। तो ये सब काम हो गया। तो ये लोगों के लिए कानून यहाँ पर बन रहा है, लेकिन बना कौन रहा है, बना रही है जनता, सॉरी पार्लियामेंट, ठीक है। तो पार्लियामेंट का काम यहाँ पर यह है। उसके बाद इनके पास आप ये भी कह सकते हैं कि पार्लियामेंट में जब तक यहाँ पर इनके पास मेजॉरिटी होती है, जब तक ये लगेगा कि भाई जो भी इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव हैं, है ना, उनका यहाँ पर एक ग्रुप है जो मेजॉरिटी में है, तभी लोग ये लोग यहाँ पर एंजॉय कर सकते हैं, अदरवाइज इनको रेजिग्नेशन यहाँ पर देना पड़ेगा। फिर उसके बाद जो भी पार्लियामेंट होती है वो कंट्रोल करती है ऑल द मनी. अगर कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया या जो सरकार के पैसे हैं वो कभी निकलते हैं वहाँ से, है ना, उसका यूज़ करने के लिए चीज़ें यहाँ पर हो रही हैं, तो पार्लियामेंट उसको जो है वो सैंक्शन यहाँ पर करेगी, तभी यहाँ पर क्या होता है कि जो चीज़ें होती हैं वो आपको देखने को मिलती हैं, है ना, मतलब उस मनी का आप प्रयोग कर सकते हो। दूसरी बात यह है कि ऑडिट भी किए जाते हैं, है ना, अलग अलग तरीके से जो है वो ऑडिट भी किए जाते हैं। जैसे हमारे देश में अगर आप देखोगे ना तो comptroller and auditor general of India, है ना, एक ऑफिस होता है जिसको हम बोलते हैं comptroller and auditor general of India. आज के टाइम पीरियड पर श्री जीसी मुर्मू जी जो है वो हमारे कॉम्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल है। तो सरकार जो भी पैसे यहाँ पर खर्च करती है तो उसका ऑडिट होता है, है ना, कि सरकार ने सही तरीके से पैसे खर्च किए या नहीं किए। जो भी अलग अलग तरीके की स्कैम वगैरह के बारे में पता चलता है ना, जैसे two G scam, coal scam, ये सब इसी ऑडिट रिपोर्ट से यहाँ पर पता चलता है कि ये सरकार ने गलत तरीके से पैसे यहाँ पर खर्च किए और यहाँ पर स्कैम हुआ है, ठीक है। तो ऑडिट भी यहाँ पर किया जाता है। Parliament the highest forum of discussion and debate on public issues and national policy. तो जनता के लिए जो भी इंपॉर्टेंट इश्यूज वगैरह होते हैं, ठीक है, उनको यहाँ पर डिस्कस कहाँ पर किया जाता है, पार्लियामेंट में जो है वो डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो आप ये कह सकते हैं कि ये सारे तरीके हैं जिनके बेसिस पे आप ये कह सकते हैं कि पार्लियामेंट जो है वो अपनी पॉलिटिकल अथॉरिटी को जो है वो यहाँ पर एक्सरसाइज करता हुआ आपको देखने को मिलेगा। अगली बात करते हैं what are the powers of the Supreme Court. Supreme Court की पावर बतानी है, है ना। Supreme Court control the judicial administration of the country, है ना, कि भाई अगर कोई न्यायिक एडमिनिस्ट्रेशन है, कहीं पर कोई इशू वगैरह निकलकर सामने आ रहा है और देश में किस तरीके से न्याय व्यवस्था यहाँ पर रहेगी, तो उसका जो पूरी की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो किसके ऊपर है, वो सुप्रीम कोर्ट के ऊपर है। इसका जो भी डिसीजन होता है वो बाइंडिंग होता है on all other courts of the country, it can take up any dispute, ठीक है। मतलब यहाँ पर क्या है कि जितने भी अलग अलग तरीके के डिस्प्यूट्स हैं वो यहाँ पर ले सकते हैं, और सुप्रीम कोर्ट ने अगर यहाँ पर कोई चीज़ बोल दी है तो नीचे के जो कोर्ट कोर्ट है, चाहे वो हाई कोर्ट हो, चाहे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हो, सबॉर्डिनेट कोर्ट हो, उनको यहाँ पर ये बात माननी पड़ती है, ठीक है। तो डिस्प्यूट अगर कोई नागरिकों के बीच में अगर कोई डिस्प्यूट यहाँ पर आ रहा है तो सुप्रीम कोर्ट में केस जा सकता है, है ना। बिटवीन सिटीजन्स एंड गवर्नमेंट, ठीक है, नागरिकों के बीच में और गवर्नमेंट के बीच में अगर यहाँ पर आ रहा है, ठीक है, बिटवीन टू और मोर स्टेट गवर्नमेंट्स, ठीक है, दो स्टेट गवर्नमेंट है ना, जैसे राजस्थान और मध्य प्रदेश के बीच में कोई इशू है तो वो भी केस जा सकता है। Between government and the union and state level, ठीक है, तो जो केंद्र सरकार है और राज्य सरकारों के बीच में भी अगर कोई केस आता है तो ये सब चीजें जो है वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। साथ ही साथ it is the highest court of appeal in civil and criminal cases, ठीक है। जो यहाँ पर जैसे सिविल केसेस मतलब जैसे मान लीजिए कि कोई जमीन का केस है, क्रिमिनल केसेस मतलब कोई मर्डर वगैरह का केस हो गया। It can hear appeal against the decision of the high court. अगर आप हाई कोर्ट के निर्णय से यहाँ पर खुश नहीं है तो आप सुप्रीम कोर्ट में जो है वो अपील कर सकते हो, ठीक है। तो ऐसे ही होता है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में नहीं हो तो हाई कोर्ट में चले जाओ, हाई कोर्ट में नहीं है तो सुप्रीम कोर्ट में चले जाओ। The Supreme Court has the power to interpret the constitution. अगर कहीं पर लगता है, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन लिखने वाले जो लोग थे ना वो ज़्यादातर लॉयर थे, है ना, तो उनके द्वारा यहाँ पर क्या किया गया कि बड़ी डिफिकल्ट लैंग्वेज का यहाँ पर प्रयोग किया गया है, बहुत ही एम्बिगुअस जो आप ये कह सकते हैं कि भाषा जो है वो उसमें लिखी गई है। तो कई बार क्या होता है कि जो उसका लिटरल मीनिंग होता है ना वो आप समझ नहीं पाते हो कि इसमें क्या है। तो आप उसमें क्या करते हैं कि कहीं पर भी अगर इंटरप्रिटेशन की बात यहाँ पर होती है तो सुप्रीम कोर्ट के पास जिम्मेदारी है कि वो लोग यहाँ पर क्या करते हैं कि इस चीज को देखते हैं, ठीक है। It can determine the constitutional validity of any law. अगर लगता है कि भाई कोई कानून बनाया गया है, है ना, लेकिन वो जो चीजें यहाँ पर आपके कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन करी गई हैं उसके अगेंस्ट हैं, तो ये चीज क्या करेंगे ये लोग चेक करेंगे कि भाई वो सही तरीके से है या नहीं है। अगर नहीं है तो उसको ये क्या करेंगे, अनकॉन्स्टिट्यूशनल जो है वो यहाँ पर डिक्लेयर कर देंगे, ठीक है। This is known as judicial review. तो जुडिशियल रिव्यू में क्या होता है कि जो भी इंपॉर्टेंट यहाँ पर डिसीजन वगैरह होते हैं, है ना, कोई कानून वगैरह अगर आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है तो उसको जो है वो यहाँ पर रिव्यू किया जाता है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। अगर वो वैलिड है तो उसको वैलिड करार दे देंगे। जैसे 27% रिजर्वेशन वाली जो बात थी, है ना, सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला, ठीक है ये। अगर मान लीजिए कि कोई चीज़ गलत होती है, जैसे एक यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एक चीज़ है जिसको बोलते हैं national judicial appointment commission. National judicial appointment commission में क्या था कि जुडिशरी में जो जजेस वगैरह का अपॉइंटमेंट होता है वो कैसे होगा, तो सरकार ने सोचा कि हम इसको थोड़ा कंट्रोल करते हैं, हमारे मेंबर्स भी यहाँ पर लेकर आते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन जो है वो पूरी तरीके से यहाँ पर गलत है और इसके ऊपर जो है हम यहाँ पर ये कहते हैं कि ये चीज़ यहाँ पर कभी नहीं होगी। क्यों? क्योंकि ये कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिक स्ट्रक्चर के अगेंस्ट आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको यहाँ पर समझना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। What is job reservation, what is, what is its importance, ठीक है। तो जॉब रिजर्वेशन यहाँ पर क्या होते हैं और इसकी इंपॉर्टेंस यहाँ पर क्या है। Under job reservation policy some percentage, ठीक है, यहाँ पर आप reservation policy some percentage of total government job vacancies are reserved for people and communities who are economically and socially backward job reserve backward, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर यह बोला जा रहा है कि जो भी यहाँ पर जॉब रिजर्वेशन होते हैं, ठीक है, उनमें यहाँ पर अगर आप देखोगे तो जॉब रिजर्वेशन पॉलिसी में कुछ परसेंटेज जो जॉब्स हैं वो यहाँ पर क्या कर दी जाएंगी, रिजर्व कर दी जाएंगी। किन के लिए रिजर्व करेंगे, जो सोशली और इकोनॉमिक यहाँ पर बैकवर्ड क्लासेस हैं उनके लिए रिजर्व कर दी जाएंगी, ठीक है। Job reservation policy give a fair opportunity to the those communities, ठीक है, who so far had not adequately been represented in the government employment. ठीक है, तो यहाँ पर क्या होता है कि गवर्नमेंट एम्प्लॉयमेंट में मतलब सरकारी जो जॉब होती है, अगर किसी पर्टिकुलर सेक्शन के जो लोग हैं उनका रिप्रेजेंटेशन यहाँ पर अच्छा नहीं है तो उनके लिए जॉब रिजर्वेशन हम प्रोवाइड करेंगे और उसके बेसिस पे जो है उनको यहाँ पर चीज़ें जो है जॉब्स वगैरह प्रोवाइड की जाएंगी। ठीक है, इसमें आप एग्जाम्पल में अगर आप बता सकते हैं, ठीक है, अगर आप चाहो तो एग्जाम्पल में भी चीज़ें लिख सकते हो कि जैसे मंडल कमीशन की जो रिपोर्ट थी उसने यहाँ पर ये बोला था कि 27% जो रिजर्वेशन है वो सोशली और एजुकेशनली जो बैकवर्ड क्लासेस है उनके लिए यहाँ पर रिजर्व रहेगा, है ना। इसका मतलब ये हुआ कि जो भी यहाँ पर सरकारी नौकरी होगी उसमें जो सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पीछे लोग हैं उनके लिए 27% जो सीट्स हैं वो यहाँ पर रिजर्व रहेगी। तो आप इसमें इस आंसर में चाहो तो ये पॉइंट भी यहाँ पर मेंशन कर सकते हो। ठीक है, तो इससे क्या होगा कि आपका ये भी हो जाएगा कि भाई आपने एक दूसरे पॉइंट को भी यहाँ पर जो है वो रिलेट कर दिया और इससे ओवरऑल जो आपका आंसर है वो यहाँ पर आपको अच्छा देखने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए। तो ये हमारा सेगमेंट था पूरा जिसमें मैंने आपको लॉन्ग आंसर टाइप जितने भी क्वेश्चंस यहाँ पर थे, कितने क्वेश्चन, 15 क्वेश्चंस, वो मैंने आपके साथ यहाँ पर डिस्कस कर लिए। अब हमारा जो अगला सेगमेंट यहाँ पर होने वाला है इसमें मैं आपको वेरी लॉन्ग के बारे में बताऊंगा। वेरी लॉन्ग मतलब 5 नंबर के लिए, है ना, जिसमें आपको थोड़ा ज्यादा लिखना है। अब एक चीज आप ये समझिए कि जैसे मैंने शॉर्ट आंसर किए, वेरी शॉर्ट किया या लॉन्ग आंसर किए, इसमें जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हो सकते हैं आपके एग्जामिनेशन के लिए वो चीजें हमने यहाँ पर क्या करी, कवर करी। लेकिन 5 नंबर क्वेश्चंस में क्या होंगे कि कंटेंट लगभग यहाँ पर सेम होगा, है ना। कुछ नए तरीके की क्वेश्चन भी मैं आपको प्रोवाइड करूंगा, लेकिन कुछ क्वेश्चंस में अगर आप देखोगे ना तो उनका जो बेसिक यहाँ पर एक स्ट्रक्चर होगा जो आपको यहाँ पर फॉलो करना है वो बिल्कुल सेम रहेगा। तो उसी तरीके से आपको जो है वो आंसर यहाँ पर लिखने हैं। ठीक है, मतलब बहुत ज्यादा कोई डिफरेंस यहाँ पर नहीं आने वाला है, है ना। उसी तरीके से जो अप्रोच होगी वो आपको डेवलप करनी है। जैसे पहली बात देखिए, explain the major powers and functions of the prime minister. ठीक है, पावर्स और फंक्शंस के बारे में बताना है। ठीक है, तो अगर आप ये देखोगे तो पहला यहाँ पर दिया हुआ है लिंक। ठीक है, the prime minister is the link between the cabinet and the president, है ना। कैबिनेट के जो भी डिसीजन होते हैं वो यहाँ पर क्या करते हैं कि वो प्रेसिडेंट को जाकर बताते हैं। प्रेसिडेंट को अगर कुछ भी पूछना होगा तो प्राइम मिनिस्टर को करेंगे, तो एक लिंक की तरह काम करेंगे। The decision of the cabinet are conveyed to the president through the prime minister. It is the it is he who keeps is informed on all matters of the government. तो ये प्राइम मिनिस्टर की जिम्मेदारी होती है कि सरकार के द्वारा जितने भी अलग-अलग तरीके के डिसीजन यहाँ पर लिए गए हैं उन सब चीजों की इंफॉर्मेशन जो है वो किसको प्रोवाइड की जाए, वो प्रेसिडेंट को यहाँ पर इन्फॉर्म करें। ठीक है, तो एक लिंक की तरह यहाँ पर ये काम करते हैं। Formation of the government, prime minister prepare list of his council of minister and send it to the president. He can reshuffle council of minister, ठीक है, व्हेनेवर ही लाइक्स। ठीक है, तो एक बात ये भी ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर जो है वो क्या कर सकते हैं कि ये रीशफल भी यहाँ पर कर सकते हैं किसको, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को, जब भी उनको लगेगा, है ना। जैसे रीशफल का मतलब ये हुआ कि पहले आपके पास होम मिनिस्ट्री थी, है ना, फिर हमने आपको डिफेंस मिनिस्ट्री दे दी। जैसे श्री राजनाथ सिंह जी जो थे वो पहले होम मिनिस्टर थे, है ना, फिर यहाँ पर क्या आएगी, अमित शाह जी होम मिनिस्टर बन गए, तो राजनाथ सिंह जी को जो है वो डिफेंस मिनिस्टर यहाँ पर बना दिया गया। तो ये रीशफल यहाँ पर कर दिया गया। ठीक है, और he can also ask any minister to resign if he is not satisfied with his working. ठीक है, अगर कोई अच्छी तरीके से काम नहीं कर रहा है तो यहाँ पर क्या होगा कि उसको बोल देंगे कि आप रेजिग्नेशन दे दीजिए, आपकी बस की बात नहीं है। ठीक है, तो इस तरीके से यहाँ पर क्या होगा, ये फॉर्मेशन जो होता है वो भी यहाँ पर कैबिनेट का आपको देखने को मिलेगा। लीडर ऑफ द लोकसभा, है ना, एक पॉइंट ये भी समझिए, the prime minister preside over the meeting of the cabinet, he maintain coordination between the different departments of the government. ठीक है, तो लीडर ऑफ द लोकसभा भी है, क्यों? क्योंकि जो मेजोरिटी पार्टी है उसने ये बोल दिया है कि ये पर्टिकुलर पर्सन जो है वो हमारे लीडर होंगे, तो उनको ही प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट किया जाता है। और जो भी कैबिनेट वगैरह की मीटिंग होती है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की मीटिंग होती है, उसको कोऑर्डिनेट करने की जिम्मेदारी भी जो है वो प्रधानमंत्री की आपको देखने को मिलेगी। फॉरेन अफेयर्स, फॉरेन अफेयर्स में है कि the prime minister plays an important role in the management of the foreign affair, he formulate the internal and external policies of the country, है ना, कि चाइना की चीजों को हमें यहाँ पर बाइकआउट करना है, पाकिस्तान के साथ किस तरीके से रिलेशन रखना है, है ना, ये सब चीजें जो है वो प्रधानमंत्री और कैबिनेट के द्वारा जो है वो डिसीजन यहाँ पर लिए जाते हैं। अब कैबिनेट कोई डिसीजन यहाँ पर ले रहा है, इसका मतलब है कि प्राइम मिनिस्टर का वो डिसीजन होगा। क्यों? क्योंकि उसकी जो अध्यक्षता होती है वो कौन करता है, वो प्राइम मिनिस्टर करता है। तो प्राइम मिनिस्टर ने उस चीज को अप्रूव किया, इसलिए कैबिनेट ने उस चीज को फाइनलाइज यहाँ पर किया है। Leader of the party, the prime minister has main say in the forming of the policy of his party, है ना। मतलब अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर क्या होगा कि जब भी हम किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के बारे में बात करें जो रूलिंग पार्टी है, तो पार्टी का मतलब जो प्राइम मिनिस्टर है उसी के बारे में बात होगी, है ना। तो प्राइम मिनिस्टर जी को अपनी पार्टी के लिए स्टैंड लेना पड़ेगा और पॉलिसीज यहाँ पर कैसे आगे बढ़ेंगी उन चीजों के ऊपर भी काम करने की आवश्यकता है। Leader of the nation, the prime minister is the most important leader of the nation, people always eagerly hear his views. ठीक है, मतलब जब भी यहाँ पर प्रधानमंत्री आते हैं, है ना, और वो यहाँ पर कुछ बोलना चाहते हैं तो लोगों को लगता है कि पता नहीं प्रधानमंत्री जी आज यहाँ पर क्या बोलने वाले हैं, है ना। His views related to any internal और external policy are heard more carefully, है ना। कोई अगर इंटरनल पॉलिसी है, कोई एक्सटर्नल पॉलिसी है, तो उसके तहत यहाँ पर क्या होगा कि चीजों को जो है वो यहाँ पर सुना जाएगा। ठीक है, तो ये लीडर ऑफ द नेशन है, मतलब उनकी अगुवाई में जो है वो पूरा देश यहाँ पर काम करता है। ठीक है, तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है। तो ये मैंने आपको कुछ चीजें बता दी हैं। तो ये मेजर पावर्स हो गए। फंक्शंस के बारे में मैंने एक पहले भी आपके साथ डिस्कस किया था, है ना, कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के जो है वो हेड हैं, तो वो पॉइंट भी आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो। तो इसमें मैंने कुछ पॉइंट्स को एक्सप्लेन करके जो है पांच पॉइंट यहाँ पर आपको बता दिए, पांच से छह पॉइंट, इनको आप जस्टिफाई कर दीजिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा कि यहाँ पर जो उनके पावर्स है और इनके जो फंक्शंस है वो आखिर क्या क्या है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Explain the major powers and functions of the parliament, है ना। पार्लियामेंट क्या जो यहाँ पर मेजर पावर और फंक्शंस है वो यहाँ पर क्या है। तो पहली तो लेजिस्लेटिव पावर है, कानून बनाने की पावर। ठीक है, तो यहाँ पर क्या होता है कि जो भी यूनियन लिस्ट होती है, देखो क्या होता है कि यूनियन लिस्ट और एक स्टेट लिस्ट है। यूनियन लिस्ट मतलब जिसमें केंद्र सरकार कानून बनाएगी। यूनियन लिस्ट में ना आपको अलग अलग तरीके के सब्जेक्ट्स यहाँ पर देखने को मिलते हैं। ठीक है, जैसे डिफेंस वगैरह हो गया, है ना, ये सब चीजें, ये क्या है, ये सब्जेक्ट्स हैं। तो यूनियन लिस्ट में जो सब्जेक्ट होता है उसके ऊपर केंद्र सरकार जो है वो यहाँ पर कानून बनाती है, और जो स्टेट लिस्ट होता है उसमें आप देखेंगे तो उसमें जो है वो कौन बनाएगा, वो राज्य सरकार बनाएगी। और एक और लिस्ट होती है जिसको बोलते हैं हम कॉन्करेंट लिस्ट, ठीक है। तो कॉन्करेंट लिस्ट का जो यहाँ पर चीजें होती है उसमें क्या होता है कि केंद्र सरकार और राज्य सरकार, ठीक है, दोनों चीजें यहाँ पर बना सकती है, लेकिन केंद्र सरकार ने अगर कोई कानून बना दिया है तो उसकी पावर जो है वो आपको ज्यादा देखने को मिलेगी, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, ठीक है, यहां पर बोला जा रहा है कि under certain cases it can also make laws on those subject which have been given in the state list, ठीक है। तो अब ये लगता है कि भाई स्टेट लिस्ट में मैंने आपको बता दिया कि राज्य सरकार है, है ना, लेकिन कई बार क्या होता है कि स्टेट लिस्ट में भी कुछ चीजें ऐसी होती हैं जिसमें स्टेट बोलता है केंद्र सरकार को कि भाई आप हमारे लिए कानून बना दो, तो उस केस में जो है वो केंद्र जो है वो कानून यहाँ पर बना सकती है। Control over finance, the annual budget of the central government is passed by parliament. Without parliament's approval the government can not impose any tax और इनकर एनी एक्सपेंडिचर, ठीक है, मतलब कुछ भी नहीं हो सकता, मतलब कि जो टैक्स वगैरह है वो भी यहाँ पर इंपोज नहीं करेंगे और कोई भी जो एक्सपेंडिचर वगैरह है वो भी यहाँ पर खर्चा नहीं कर सकते हैं। तो पार्लियामेंट के पास अधिकार है कि अप्रूवल देंगे तभी ये चीजें आपको आगे होती हुई दिखाई देंगी। कंट्रोल ओवर द एग्जीक्यूटिव, अगर मान लीजिए कि पार्लियामेंट को कोई भी इंफॉर्मेशन यहाँ पर चाहिए, किससे रिलेटेड, एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड, तो वो यहाँ पर बोल सकते हैं कि भाई आप हमें इस चीज की जो इंफॉर्मेशन है वो आप यहाँ पर प्रोवाइड करिए। और यहाँ पर नो कॉन्फिडेंस जो मोशन है वो भी यहाँ पर पास किया जा सकता है, अगर लगता है कि भाई इनके पास मेजोरिटी नहीं है या ऐसी हवा में काम कर रहे हैं, तो नो कॉन्फिडेंस मोशन अगर पास हो जाएगा तो प्राइम मिनिस्टर और जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स है उनको रेजिग्नेशन देना पड़ेगा, ठीक है। Question hours are also quite effective in keeping the government and minister under control. Question hour जो है वो लोकसभा में होने वाला एक पैटर्न होता है, उसमें क्या होता है कि शुरू के एक घंटे अगर आप देखोगे तो यहाँ पर क्या होता है कि लाइक एक घंटा डिसाइड कर दिया गया है कि उसमें क्या होंगे कि जो दूसरे मेंबर्स होते हैं वो जो मंत्री लोग होते हैं उससे यहाँ पर क्या करते हैं कि क्वेश्चन वगैरह यहाँ पर पूछते हैं, तो मंत्री जी को यहाँ पर आंसर देना होता है, ठीक है। तो दूसरी बात अमेंडमेंट और न्यू लॉ है ना, अगर कोई कॉन्स्टिट्यूशन में अगर हमें यहाँ पर अमेंडमेंट करना है, है ना, या कोई नया कानून वगैरह बनाना है तो ये भी पार्लियामेंट करेगा। फिर उसके बाद function related to election, the parliament elect the president, vice president, speaker of the Lok Sabha and deputy speaker, members of the Rajya Sabha elect the vice chairman, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है कि इलेक्शन वगैरह में जो भी प्रेसिडेंट वगैरह में इलेक्शन होता है उसमें वोट डालना, वाइस प्रेसिडेंट में स्पीकर को इलेक्ट करना, डेप्यूटी स्पीकर को इलेक्ट करना, ये सब काम जो है वो पार्लियामेंट के द्वारा करते हैं। तो ये सारी चीजें जो है वो आपको देखने को मिल रही हैं, जिनके बेसिस पे हम ये कह सकते हैं कि इतने सारे जो काम है वो आपको पार्लियामेंट के फंक्शंस को देखने को मिलते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में देखो दिया हुआ है कि explain briefly the powers and function of the Supreme Court, है ना। अब ये पांच नंबर का क्वेश्चन है, तीन नंबर के हिसाब से मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि आपको पावर्स और फंक्शन जो सुप्रीम कोर्ट के होते हैं वो कैसे लिखने हैं, ठीक है। लेकिन इसमें थोड़ा सा थोड़ा कंटेंट को हम यहाँ पर इन्हेंस करके जो है इस आंसर को मैं, मैं आपको एक बार एक्सप्लेन करता हूँ ताकि आप चीज़ों को और अच्छी तरीके से लिख पाओ, ठीक है। देखो क्या होता है कि अगर हम सुप्रीम कोर्ट के बारे में बात करेंगे तो बेसिक जो भी यहाँ पर डिटेल्स हैं, ठीक है, जैसे आप ये कह सकते हैं कि हाईएस्ट यहाँ पर आपको अथॉरिटी देखने को मिलेगी, है ना, जुडिशियल अथॉरिटी। तो बेसिक आंसर जो है, बेसिक आप यहाँ पर ये कर लीजिए, जो बेसिक्स है वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है। जो मैंने आपको पहले भी बताया था कि ये हाईएस्ट है, ठीक है। उसके बाद जो भी इसके द्वारा डिसीजन लिए गए हैं वो बाकी लोगों को मानना होता है, है ना, ये सब चीज़ें आप मेंशन कर सकते हैं।
अब इसमें क्या है कि इसमें कुछ टर्म्स हैं जो अलग से हमने यहाँ पर यूज किए हैं। जैसे अगर हम इसके पावर और फंक्शंस के बारे में बात करेंगे तो एक होता है ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन, है ना। ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन का क्या मीनिंग है लिखा हुआ है, कोई परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है, अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। अब यहाँ पर देखेंगे कि ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन का मतलब ये हुआ कि the original jurisdiction extend to those cases which the Supreme Court has the authority to hear and decide in the first instance, ठीक है। तो मतलब यहाँ पर आप ये कह सकते हैं कि इनके पास यहाँ पर क्या है कि अथॉरिटी है, है ना। जैसे कोई नागरिकों के बीच में अगर कोई यहाँ पर इशू है, है ना, तो सुप्रीम कोर्ट में केस जा सकता है। नागरिक और सरकार के बीच में, दो स्टेट गवर्नमेंट के बीच में, है ना, या स्टेट गवर्नमेंट के बीच में और केंद्र सरकार के बीच में, तो ये सब अगर कोई इशू यहाँ पर निकल कर आता है तो ये सब क्या होता है कि ये सुप्रीम कोर्ट के ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन के तहत आपको देखने को मिलेगा। मतलब ये काम तो आपको करना ही है, ठीक है। उसके बाद दूसरा अगर आप देखेंगे तो यहां पर आपको देखने को मिल रहा है अपेलेट ज्यूरिसडिक्शन। अपेलेट ज्यूरिसडिक्शन मतलब यहां पर आप ये कह सकते हैं कि it is the highest court of appeal in civil and criminal cases, it can hear appeals against the decision of the high court, है ना। अपीलेट मतलब आप अपील कर रहे हो, है ना। तो अगर हाई कोर्ट ने यहाँ पर कोई डिसीजन दिया है और आपको ये लगता है कि इससे रिलेटेड जो है वो हमको अपील करनी है, सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं आप, ठीक है। तो ये अपीलेट हो गया। फिर एक होता है advisory jurisdiction. As the highest court in the country, the Supreme Court gives legal advice to the President of India on any legal और कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर referred to it, ठीक है। अब जैसे मान लीजिए कि सुप्रीम कोर्ट के पास यहाँ पर एक मैसेज आया, किसकी तरफ से, जो हमारे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया हैं उनके द्वारा, तो उनने ये बोला कि भाई ये एक यहाँ पर कानून है, इस पर मैं आपका ओपिनियन जो है वो यहाँ पर चाहता हूँ। तो सुप्रीम कोर्ट को अगर इस तरीके की कोई चीज़ रिफर यहाँ पर करी जाती है तो वो क्या करेंगे, वो जो प्रेसिडेंट होते हैं ना उनको लीगल एडवाइस यहाँ पर प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। However the advice is not binding on the Supreme Court, या आप यहाँ पर ये कह सकते हैं however the advice is not binding on the, ठीक है, यहाँ पर आएगा प्रेसिडेंट, ठीक है। तो प्रेसिडेंट के ऊपर जो है, क्योंकि प्रेसिडेंट एडवाइस मांग रहे हैं ना, ठीक है, प्रेसिडेंट जो है वो यहाँ पर एडवाइस मांग रहे हैं, तो सुप्रीम कोर्ट एडवाइस प्रोवाइड करेगा। लेकिन यहाँ पर क्या होगा कि आप ये कह सकते हैं कि जो एडवाइस है वो सुप्रीम कोर्ट के नहीं, प्रेसिडेंट के ऊपर बाइंडिंग नहीं होगी। प्रेसिडेंट उनकी एडवाइस को मांग भी सकते हैं और नहीं भी मान सकते हैं, ठीक है। तो ये दोनों चीजें हैं। फिर उसके बाद guardian of the constitution, the Supreme Court act as the guardian and final interpreter of the constitution, है ना। कॉन्स्टिट्यूशन में जो भी चीजें यहाँ पर लिखी गई हैं उनको प्रोटेक्ट करना, कंजर्व करना, इसकी जो जिम्मेदारी है वो किसको दी गई है, वो सुप्रीम कोर्ट को दी गई है। अगर मान लीजिए कि कोई इंटरप्रिटेशन से रिलेटेड या आपको संविधान से रिलेटेड कोई प्रोविजन है तो इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी किसके पास है, सुप्रीम कोर्ट के पास है। If the government passes any law, तो जुडिशियल रिव्यू के तहत यहाँ पर क्या है कि उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया जा सकता है अगर वो किसी भी यहाँ पर फंडामेंटल राइट का हनन कर रहे हैं, है ना, या जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का बेसिक स्ट्रक्चर है कि भाई ये मूलभूत सिद्धांत है, इनको हमको वायलेट नहीं करना है, लेकिन फिर भी अगर कोई कानून है जो वायलेट कर रहा है तो फिर क्या होगा कि उसको यहाँ से हटा दिया जाएगा, ठीक है। तो ये बात आपको बताई गई है, उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल जो है वो डिक्लेयर कर देंगे।
फंडामेंटल राइट्स का यहाँ पर गार्जियन जो है वो सुप्रीम कोर्ट होता है। Supreme Court also act as a guardian of the fundamental rights of the citizen. When a fundamental right of any citizen is violated by the government or any individual, he can seek the protection of the Supreme Court. अगर आपको लगता है कि आपके फंडामेंटल राइट जो हैं वो यहाँ पर वायलेट हो रहे हैं, है ना, उसका हनन यहाँ पर हो रहा है, तो आप यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट जाके डायरेक्टली बता सकते हैं और सुप्रीम कोर्ट जो है वो आपके फंडामेंटल राइट्स की प्रोटेक्शन जो है वो यहाँ पर करेगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पर पावर्स हैं एंड फंक्शंस हैं जो कि आपको सुप्रीम कोर्ट में यहाँ पर देखने को मिल रही है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Explain the composition of council of ministers. ठीक है, तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का कॉम्पोजिशन जो है वो आपको एक्सप्लेन करना है। ठीक है, तो अब ये बहुत बड़ी बॉडी होती है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, इसमें तीन रैंक के मिनिस्टर आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, और उसमें अगर हम बात करेंगे कि वो कौन कौन से हैं तो ये हैं वो, है ना, कैबिनेट मिनिस्टर हो गए आपके, उसके बाद minister of state with independent charge और मिनिस्टर ऑफ स्टेट्स। ठीक है, तो या इस तरीके से आपको देखने को मिलते हैं। तो कैबिनेट मिनिस्टर मतलब constitute the inner ring of the council of the minister, these are the top level leaders. ठीक है, तो कैबिनेट मिनिस्टर में टॉप लेवल लीडर्स यहाँ पर आएंगे जिनके पास इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्रीज आपको देखने को मिलेगी, जैसे फाइनेंस मिनिस्ट्री हो गई, डिफेंस मिनिस्ट्री हो गई, एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री, है ना, होम मिनिस्ट्री, ये सब चीजें। और इसके बाद यहाँ पर क्या होता है कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का रोज रोज मिल पाना जो है वो संभव नहीं होता है, तो कैबिनेट मिनिस्टर जो है वो आपस में मिलते हैं और वो लोग यहाँ पर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के बिहाफ में जो भी डिसीजन होता है वो फाइनल करते हैं और उसके बाद उसको काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को जो है वो यहाँ पर कन्वे कर दिया जाता है। फिर उसके बाद minister of state with independent charge, they are usually in charge of smaller ministries, they participate in the cabinet meeting only when they are invited. अगर इनके पास जो मिनिस्ट्रीज होगी वो छोटी मिनिस्ट्रीज होगी, है ना, और इसमें यहाँ पर क्या होता है कि इसमें ये लोग कैबिनेट मीटिंग में जो है वो पार्टिसिपेट कर सकते हैं, लेकिन तभी कर सकते हैं जब इनको इनवाइट किया जाएगा, है ना। इनकी मिनिस्ट्री से रिलेटेड अगर कोई इशू है, है ना, तो ये चीज़ जो है इनको बुलाएंगे और ये लोग जाकर उसके ऊपर डिस्कशन करेंगे। अदरवाइज इनको काउंसिल ऑफ जो कैबिनेट की मीटिंग यहाँ पर होती है उसमें यहाँ पर बुलाया नहीं जाता। जब भी इन्वाइट करेंगे तब ये जाएंगे। फिर minister of state, they are attached to and are required to assist the cabinet minister. ठीक है, तो आप इनको ये कह सकते हैं कि मिनिस्टर ऑफ स्टेट जो होते हैं डेप्यूटी मिनिस्टर्स होते हैं। ये क्या करेंगे, ये कैबिनेट मिनिस्टर्स के साथ यहाँ पर काम करेंगे और जैसी भी रिक्वायरमेंट यहाँ पर होगी वो कैबिनेट मिनिस्टर की यहाँ पर हेल्प करने वाले हैं। तो ये तीन तरीके के मिनिस्टर्स आपको जो है वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में देखने को मिलते हैं, है ना। तो इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए और ये क्वेश्चन इस तरीके से आपसे एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला question, give any three functions और रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ द गवर्नमेंट. ठीक है, तीन फंक्शंस के बारे में बताओ या रिस्पॉन्सिबिलिटीज के बारे में बताइए जो सरकार की आपको देखने को मिलेगी, है ना। तो कई बार डिस्कस कर चुके हैं। ठीक है, गवर्नमेंट क्या करती है कि टैक्सेस को कलेक्ट करती है और एडमिनिस्ट्रेशन के लिए, डिफेंस के लिए, डेवलपमेंट प्रोग्राम्स के लिए इसको जो है वो पूरा का पूरा खर्च करेगी। ठीक है, तो जो भी आपका इनकम टैक्स कलेक्शन हो गया, जीएसटी कलेक्शन वगैरह हो गया, तो ये सरकार को कलेक्ट करने की जिम्मेदारी दी गई है। फिर उसके बाद सिक्योरिटी को इंश्योर करना है और यहाँ पर क्या है कि एजुकेशन और हेल्थ के लिए फैसिलिटीज प्रोवाइड करना, फिर उसके बाद जो भी सेवरल वेलफेयर स्कीम्स वगैरह होती हैं, जो आपने पॉवर्टी वाला जो चैप्टर है वन शॉट रिवीजन, उसमें मैंने आपको पढ़ाया Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act वगैरह, तो उसमें यहाँ पर ये चीज़ें जो हैं ये आपको देखने को मिल रही हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आप इसमें ऐड कर सकते हैं, है ना। अलग अलग तरीके का जो गवर्नमेंट होते हैं, है ना, गवर्नमेंट क्या करती है कि लोगों की एस्पिरेशंस को फुलफिल करती है, तो ये सब पॉइंट भी आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। What is public interest litigation, what is its importance, ठीक है। तो यहाँ पर पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन को मैंने तीन नंबर में भी जो है वो आपको कवर कराया था, तो वही सेम चीजें आपको लिखनी है। और इसकी इंपॉर्टेंस यहाँ पर क्या होती है, इंपॉर्टेंस यहाँ पर ये होती है कि जैसे अगर मान लीजिए कि कोई फंडामेंटल राइट है आपके, है ना, या आप ये कह सकते हैं कि कोई चीज़ ऐसी लग रही है, ठीक है, जो कि अगेंस्ट यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन आपको देखने को मिल रहा है, है ना, या आप ये कह सकते हैं कि कोई चीज़ जो है वो नेगेटिव इंपैक्ट यहाँ पर उसकी वजह से लोगों के ऊपर बहुत ज़्यादा पड़ रहा है, तो नेगेटिव इंपैक्ट यहाँ पर हो गया। तो इन सब चीज़ों को आप अगर कंसीडर करेंगे तो आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर रोल प्ले करती है। They check the malpractices on the part of public officials, और ये भी इंश्योर यहाँ पर करती है, ठीक है, कि आप यहाँ पर क्या है कि भाई जो लोग हैं, है ना, उनका यहाँ पर भला हो। पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन के तहत जैसे इन्वायरमेंट वगैरह वाले जो इश्यूज वगैरह होते हैं, है ना, जैसे अगर मान लीजिए कि जैसे माइग्रेंट वर्कर्स वगैरह होते हैं, उनको लेकर कोई इशू होता है यहाँ पर, तो वो सब चीज़ें जो है वो यहाँ पर कवर की जाती हैं। तो थोड़ा इसको बड़ा करके आपको लिखना पड़ेगा। इसकी इंपॉर्टेंस जो है वो किताब में बहुत ज़्यादा दी नहीं हुई है, लेकिन जो पॉइंट्स मैंने आपको यहाँ पर एक्सप्लेन किए हैं उनके बेसिस पे आप इस आंसर को बहुत अच्छा यहाँ पर बना सकते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद बोला जा रहा है कि mention the ethical values which are reflected by the coalition government, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, अब इसमें देखो, जैसे अगर आप देखेंगे तो मैंने आपको क्या बताया कि पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन यहाँ पर है, है ना, mention the ethical values which are reflected by the coalition government, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर आपको बताऊंगा ना, तो इसमें अगर आप देखेंगे तो ये एक ना हाई ऑर्डर थिंकिंग स्किल वाला क्वेश्चन यहाँ पर हो सकता है, ठीक है। तो इसमें आप यहाँ पर हाई ऑर्डर थिंकिंग स्किल वाला क्वेश्चन यहाँ पर कर सकते हैं कि आपको एथिकल वैल्यूज बताना है जो कि कोलिशन गवर्नमेंट में होती है, है ना। तो इसमें आप देखो, इसमें क्या है कि इसमें मैंने ये चार पॉइंट आपको बता दिए, इनको आप एक्सप्लेन करो। जैसे पहली बात, accommodating different groups and factions, ठीक है। अब एक पॉलिटिकल पार्टी होती है, उसकी एक आइडियोलॉजी होती है, दूसरी पॉलिटिकल पार्टी, तीसरी पॉलिटिकल पार्टी जो उस कोलिशन में यहाँ पर आ रहे हैं, तो सबकी बातें यहाँ पर होंगी। तो आप क्या कर रहे हो कि जो डिफरेंट ग्रुप्स और फैक्शंस यहाँ पर हैं, दल हैं, है ना, उनको यहाँ पर एकोमोडेट कर रहे हो, सो that सभी लोग आपके साथ डिसीजन मेकिंग में पार्टिसिपेट कर सके और आपकी सरकार यहाँ पर चले। फिर अलायंस यहाँ पर बन गया। अलायंस का मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि पहले यहाँ पर अलग अलग विचारधारा के थे, लेकिन आप किसी पर्टिकुलर चीज के ऊपर एग्री किए और आपने एक तरीके का अलायंस यहाँ पर बनाया। इंटरडिपेंडेंस, ठीक है, इंटरडिपेंडेंस मतलब एक दूसरे के ऊपर जो है वो डिपेंडेंसी यहाँ पर रहेगी। आपको उनकी बात माननी पड़ेगी, क्यों? क्योंकि उन्होंने आपको सपोर्ट दिया हुआ है।
और वो क्या है कि वो आपकी बात मानेंगे, क्यों? क्योंकि उन्होंने आपको सपोर्ट दिया। तो इस तरीके से ये इंटरडिपेंडेंसी है। कॉपरेशन भी आपको देखने को मिलेगा। कई सारे ऐसे इश्यूज होते हैं जब ये लोग ऑपोजिशन थे तब आपका सपोर्ट नहीं कर रहे थे, लेकिन अब आपके साथ उनकी कोलिशन गवर्नमेंट है तो अब आपको वो सपोर्ट करते हुए दिखाई देना है, ठीक है। तो इन्हीं चार पॉइंट को जो है वो आप यहाँ पर एक्सप्लेन करके एक अच्छा आंसर यहाँ पर बना सकते हैं। तो मैंने आपको ये हेडिंग दे दी है क्योंकि मुझे लगता है कि ये थोड़ा सा हाई ऑर्डर थिंकिंग स्किल वाला क्वेश्चन है, है ना, और इसमें आपसे पूछे जा सकते हैं कि एथिकल जो वैल्यूज यहाँ पर है कोलिशन गवर्नमेंट की वो यहाँ पर क्या होगी, ठीक है। तो आप ये भी कह सकते हो कि इसमें प्राइम मिनिस्टर की जो रिस्ट्रिक्शंस यहाँ पर होती हैं वो कैसे होती हैं, है ना, कि भाई प्राइम मिनिस्टर वो सारी चीज़ें यहाँ पर नहीं कर सकता जो वो चाहता है, है ना। उसको ये भी देखना पड़ेगा कि जो कोलिशन में यहाँ पर सरकार बनी है उसमें जिन पार्टीज ने उनको यहाँ पर सपोर्ट किया है वो किस तरीके की बात यहाँ पर कर रहे हैं, ठीक है, क्या उनका सपोर्ट किया जा रहा है या नहीं किया जा रहा है, ठीक है। अच्छा, अभी ये डिस्क्रिशनरी पावर जो है वो प्रेसिडेंट की आपको बताना है, ठीक है, कि मतलब क्या होता है कि ज़्यादातर केसेस में अगर आप देखोगे तो जो आपके प्रेसिडेंट होते हैं वो कैसे यहाँ पर काम करते हैं, ये काम करने का जो उनका तरीका होता है वो जो कैबिनेट होता है, है ना, हेडेड बाय प्राइम मिनिस्टर, वो जैसी रिकमेंडेशन यहाँ पर प्रेसिडेंट को देते हैं उसी के बेसिस पे क्या होता है कि ये प्रेसिडेंट जो है वो यहाँ पर काम करेंगे। लेकिन कुछ मैटर्स ऐसे होते हैं जहाँ प्रेसिडेंट अपने खुद स्वबुद्धि जो है उसका यहाँ पर प्रयोग करेगा या विवेक का प्रयोग करता है, जिसको हम डिस्क्रिशनरी पावर यहाँ पर कहते हैं। तो आपको यही डिस्क्रिशनरी पावर जो है प्रेसिडेंट की उसको यहाँ पर एक्सप्लेन करना है। तो अब इसमें यह बोला जा रहा है कि with no single party getting a clear majority, a coalition of the parties take their claim to form the government. The president has to use his individual judgment and invite such a leader to head the government as the prime minister who can provide a stable government to the country, है ना। अब यहाँ पर क्या है कि कोई भी सिंगल पार्टी जो है उसको मेजोरिटी नहीं मिली है, है ना, और कोई कोलिशन वगैरह भी नहीं बन रहा है। तो अब यहाँ पर क्या है कि प्रेसिडेंट को अपने विवेक का प्रयोग कर कर, है ना, एक किसी एक ऐसे पर्टिकुलर पर्सन को यहाँ पर आइडेंटिफाई करना है, उसको बुलाना है कि आप सरकार बनाइए, जिसको वो लगे कि यार ये इंसान जो है वो यहाँ पर क्या कर सकता है कि मेजोरिटी जो है वो अपनी प्रूव कर सकता है। मेजोरिटी प्रूव नहीं कर पाएगा तो दोबारा इलेक्शन होंगे, है ना, लेकिन मेजोरिटी अगर उसने प्रूव कर दी है तो प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट को एंजॉय करेगा। तो जब किसी के पास यहाँ पर क्या है कि क्लियर कट मेजोरिटी यहाँ पर नहीं है, तो उस टाइम पीरियड पर जो प्रेसिडेंट यहाँ पर डिसीजन लेगा कि किसको बुलाना है, है ना, सरकार बनाने के लिए, तो वो जो चीज होती है वो डिस्क्रिशनरी होती है, प्रेसिडेंट अपने विवेक का प्रयोग करेगा, इसमें किसी की भी रिकमेंडेशन जो है वो आपको देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है। अच्छा, पॉलिटिकल जो इंस्टीट्यूशन है उसकी नीड यहाँ पर क्या है, है ना, डिसीजन को लेने के लिए, इंप्लीमेंट करने के लिए, ऑलरेडी मैंने ये चीज़ें आपको पढ़ाई हुई हैं, है ना। उसके बाद डिस्प्यूट को सॉल्व करने के लिए, है ना, उसके बाद यहाँ पर राइट डिसीजन लेने के लिए, उसके बाद बैड डिसीजन जो है उनको अवॉइड करने के लिए। बैड डिसीजन कैसे अवॉइड होंगे? जब आप ज़्यादा लोगों के साथ डिस्कशन करोगे, आपकी टीम में ज़्यादा लोग होंगे, है ना, अलग अलग रूल्स एंड रेगुलेशंस को आप फॉलो करोगे तो गलतियां करने से जो है वो यहाँ पर बचते हैं, ठीक है। तो वो चीज़ आपको यहाँ पर बताई है।
फिर उसके बाद बोला जा रहा है कि describe any four constitutional provision for making judiciary independent, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि आपको चार, ठीक है, ऐसे प्रोविजन बताने हैं जिससे ये कहा जा सकता है कि जुडिशरी जो है वो इंडिपेंडेंट है, है ना, मतलब किसी के इन्फ्लुएंस में यहाँ पर काम नहीं करती है, ठीक है। And independence of the judiciary mean that it is not under the control of legislature और द एग्जीक्यूटिव, है ना। इंडिपेंडेंस का मतलब यही हुआ कि उसमें लेजिस्लेचर और जो एग्जीक्यूटिव है उनका कोई इन्फ्लुएंस यहाँ पर नहीं है। द जजेस, ठीक है, do not act on the direction of the government और according to the wishes of the party in power. There is a little scope for the ruling party to interfere, ठीक है। तो मतलब बहुत ज्यादा यहाँ पर क्या है, जो रूलिंग पार्टी होती है ना उसमें चांसेस नहीं होते कि वो यहाँ पर डिसीजन मेकिंग में जो है वो यहाँ पर इंटरफेयर करेंगे, ठीक है। अब इसमें कैसे ये इंडिपेंडेंट यहाँ पर है उनके प्रोविजन लिखने हैं। तो देखिए क्या होता है कि सुप्रीम कोर्ट के जज, हाई कोर्ट के जज वगैरह जो होते हैं वो प्रेसिडेंट के द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं और प्राइम मिनिस्टर वगैरह जो है यहाँ पर आपको जो है एडवाइस देते हैं। देखो कोलिजियम सिस्टम होता है लेकिन प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस के बाद रिकमेंडेशंस यहाँ पर फुलफिल होती हैं। और उसके बाद chief justice of supreme court जो अदर जजेस वगैरह का अपॉइंटमेंट वगैरह होता है उसमें जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होते हैं, है ना, या chief justice of supreme court, उनकी भी रिकमेंडेशन यहाँ पर लगती है। तो इस तरीके से ये पूरा का पूरा अपॉइंटमेंट होता है। तो पॉलिटिकल यहाँ पर जो चीजें हैं वो आपको देखने को नहीं मिलेंगी। इनका एक सिस्टम है, एक प्रोसीजर ऑफ लॉ है, उसको यहाँ पर ये फॉलो करते हैं। उसके बाद अगली बात है कि once a person is appointed as a जज ऑफ the supreme court और the high court, it is impossible to remove them, ठीक है। एक बार अपॉइंट कर दिया गया तो फिर यहाँ पर रिमूव नहीं कर सकते हैं। The judiciary in India is one of the most powerful in the world. The Supreme Court and the High Court have the power to interpret the constitution of the country, ठीक है। तो ये चौथा पॉइंट करके आप इसमें यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। ये फोर्थ पॉइंट है आपका कि सुप्रीम कोर्ट जो है और हाई कोर्ट, इनके पास कॉन्स्टिट्यूशन को इंटरप्रेट करने की भी पावर है, है ना, जो कि लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव के पास नहीं है। तो इसी वजह से आप ये कह सकते हैं कि ये सारे रीजन है जिसकी वजह से आप कह सकते हो कि इंडिपेंडेंस जो है वो जुडिशरी का आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। उसके बाद जुडिशियल रिव्यू भी यहाँ पर होता है। जुडिशियल रिव्यू के बारे में भी चीजें जो है वो आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हो, है ना, कि जुडिशियल रिव्यू यहाँ पर किया जा सकता है, है ना, जो भी डिसीजन वगैरह यहाँ पर लिए गए हैं वो कॉन्स्टिट्यूशनल है या नहीं है, इन चीज़ों के ऊपर भी यहाँ पर फोकस कर सकते हैं। तो ये इस तरीके से आपके चार पॉइंट हो गए। इन चार पॉइंट के बेसिस पे you can simply say that कि भाई हमारे देश में जो यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन है वो यहाँ पर जुडिशरी को इंडिपेंडेंट यहाँ पर बनाता है, उसमें कुछ प्रोविजन जो है वो यहाँ पर ऐड किए गए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये हो गए टोटल टेन क्वेश्चंस आपके, ठीक है। आगे बढ़ गए, ठीक है, हम लोग कहाँ पर official website of Magnet Brains. So मैंने यहाँ पर आपको जो है वो कंप्लीट ये चैप्टर यहाँ पर कंप्लीट करा दिया। टोटल फिफ्टी क्वेश्चंस मैंने आपके साथ डिस्कस किए, वेरी शॉर्ट आंसर भी डिस्कस किया, short answer, long answer, very long, और एक आइडिया मैंने आपको दिया कि अगर अलग-अलग तरीके के क्वेश्चंस यहाँ पर पूछे जाते हैं तो उनका एक तरीका क्या होगा, है ना, मतलब आप उन क्वेश्चंस को जो है वो किस तरीके से जो है वो यहाँ पर लिख सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं, और आप कौन-कौन से कंटेंट का जो है वो यहाँ पर प्रयोग कर सकते हैं।
बाकी अगर आप Magnet Brains की ऑफिशियल वेबसाइट्स को यहाँ पर विजिट करेंगे, है ना, तो आपको कई सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। यहाँ पर हर क्लास, हर सब्जेक्ट और जो भी आपकी अलग-अलग बुक्स होती हैं, चाहे हिंदी मीडियम हो, इंग्लिश मीडियम हो, सभी को एक अरेंज फॉर्मेट में जो है वो आपको प्रोवाइड किया है। जैसे मान लीजिए कि आप वन शॉट रिवीजन यहाँ पर देखना चाहते हैं तो यहाँ पर ये सीबीएसई इंग्लिश मीडियम पे जाना है आपको, ठीक है। इसको जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको वन शॉट रिवीजन पे जाना है। आप क्लास 9th के स्टूडेंट हैं, टेंथ के स्टूडेंट हैं, कैसे भी हैं, तो आप इस पर क्लिक करिए और यहाँ पर वॉच नाउ का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, इस पर आप यहाँ पर एक बार क्लिक कर दो, ठीक है। वॉच नाउ पर क्लिक करने के बाद ये इस तरीके से अरेंज फॉर्मेट में, जैसे फिजिक्स हो गया, केमिस्ट्री हो गया, इसी तरीके से आपको हिस्ट्री, ज्योग्राफी, सब चीज़ों के वीडियोस मिलेंगे। आप जैसे यहाँ पर क्लिक करोगे आपके सामने देखो ये अलग हो गया, जैसे हिस्ट्री दिख रहा है, इसके नीचे जाओगे ज्योग्राफी मिलेगा, civics मिलेगा, है ना, आपका जो इकोनॉमिक्स होते हैं, सबके वन शॉट रिवीजन मैंने आपको प्रोवाइड किए हैं। तो आप इस तरीके से वीडियोस को जो है वो यहाँ पर देख सकते हैं। बहुत क्रिस्टल क्लियर तरीके से आपको चीज़ें जो है वो यहाँ पर समझ में आ जाएंगी और आप अपनी एग्जामिनेशन के लिए वन शॉट रिवीजन के तहत अपने इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जो है उनको अच्छी तरीके से रिवाइज कर सकते हैं। बाकी Magnet Brains से केजी से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक की जो क्लासेस होती है वो हंड्रेड परसेंट फ्री आपको देखने को मिलेंगी, है ना। तो आप इसका फायदा जरूर उठाएं और अपने एग्जामिनेशन के लिए अपनी प्रिपरेशन को जो है वो जल्दी यहाँ पर स्टार्ट करें। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, सो that भविष्य में आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको यहाँ पर मिल जाए। और अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलना, है ना, ताकि वो लोग भी अपनी अच्छी तरीके से प्रिपरेशन को शुरू कर सकें। अगले सेशन में एक नए चैप्टर के साथ मैं आपके साथ मिलूंगा और कुछ नई चीजें हम डिस्कस करेंगे। तब तक keep smiling and keep preparing, लगे रहो, एग्जाम क्लियर करो। Thank you so much, जय हिंद।